वंदे मातरम, नमस्कार, जय हिंद। सभी दोस्तों का स्वागत है Competition Guru यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दोस्तों, मैं विवेक चौधरी और आज की इस क्लास में जैसा कि आप सभी जानते हैं थंबनेल में लिखा हुआ है, जैसे हमने कल क्वेश्चंस कवर किए थे आज भी ऐसे ही क्वेश्चंस कवर करेंगे। और आज मैंने टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस लिए हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही जोरदार क्वेश्चन है। तो आप लोग एक बार शेयर करें, सभी लोग शेयर करिए, जल्दी से ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुड़ जाइए। यश, सरिता, सपना, रंजना, सुरजीत, आप लोगों का बहुत बहुत अभिनंदन है, बहुत बहुत welcome है। प्लीज एक बार सभी लोग शेयर कर दें। क्वेश्चंस आप लोगों की स्क्रीन पर मैं लगाऊंगा, आप लोग पढ़ेंगे ध्यान से और आंसर करेंगे। बस आज की क्लास और आपकी ऐसी रहेगी जिसमें आप केवल आंसर आंसर करेंगे तुरंत। इसके बाद कल से जो क्लासेज हैं वो हमारी रेगुलर रहेंगी। हमारे बोर्ड पर मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, कॉन्सेप्ट बताऊंगा, क्वेश्चन को कैसे आप इजीली डील कर सकते हैं, सब कुछ बताऊंगा। और आज की इस क्लास में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो टाइप करके बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो कि आपके हर एक एग्जाम में आते ही आते क्वेश्चन है, आ, आने ही आने हैं, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में बाइलिंगुअल हमने यहाँ पर डाले हैं, तो आज आपको इंग्लिश और हिंदी में भी कोई परेशानी नहीं होगी, आसान तरीके से आप जवाब दे सकते हैं। बस एक बार सभी लोग शेयर कर दें, एक बार सभी लोग शेयर कर दें, ठीक है। जल्दी से शेयर कर दें एक बार सभी, जल्दी से एक बार शेयर कर दें, ठीक है। देखो मैं पहला प्रश्न डायरेक्ट आपके सामने मैं क्वेश्चंस लगा करके बात करूंगा, तो जल्दी से आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आने वाला है, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मैं लगाने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। मैं क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं, एक सेकंड बस। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लग चुका है, देखिए, बोलिए जल्दी से, ध्यान से देखिएगा, जल्दी से ध्यान से देखिएगा। चलिए आप सभी लोग शेयर कर दीजिए, एक बार सभी लोग शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर लगाने जा रहा हूं, देखो लग चुका है पहला क्वेश्चन, पढ़िए एक बार, बताइए आपको क्लियर दिख रहा है? आपको क्वेश्चन का आंसर देना है जल्दी से। घर कमरा तो विश्व को क्या कहा जाएगा? बोलिए जल्दी से, जल्दी से बोलिए एक बार, सभी लोग शेयर करिए, जल्दी से शेयर करिए सभी लोग जल्दी से। देखो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपसे बोल रहा है कि अगर घर को कमरा कहा जाता है तो विश्व को क्या कहा जाएगा। मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को लेकर के चलूंगा। एक बार बताएं कि क्वेश्चन आपको ठीक से दिख रहा है या थोड़ा सा और इसको बड़ा कर दिया जाए, थोड़ा सा और बड़ा कर दिया जाए। देखो आप ठीक दिख रहा होगा, I hope कि आप लोगों को क्लियर होगा। आप जल्दी से आप लोग बताइए, आपसे बोल रहे हैं कि आपको अगर घर को कमरा कहा जाता है तो विश्व को क्या कहा जाएगा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिस प्रकार घर को कमरा जैसे घर जो होता है उसको कमरे से मिलकर के बनाया जाता है, उसी प्रकार से विश्व को जो है किससे मिलकर के बनाया जाता है, राष्ट्रों से मिलकर के बनाया जाता है। तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही आंसर दिया है। सभी लोगों का मैं नाम लूंगा यहाँ पे, जो भी लोग सही आंसर करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे। सही आंसर दिया है मनोज ने, जानवी ने और पूजा ने सही आंसर दिया है, सुरेंद्र ने, मुगल वशील ने भी सही आंसर दिया है, मनोज ने भी आंसर दिया है। दूसरा क्वेश्चन है भाई साहब आपसे बोल रहा है, क्वेश्चन दूसरा कह रहा है आपसे, स्पर्श का मतलब होता है महसूस करना, तो अभिवादन का मतलब क्या होगा? स्पर्श करने से मतलब है कि महसूस करना, स्पर्श करेंगे किसी चीज को महसूस करेंगे। अभिवादन किसका किया जाएगा? अभिवादन, तो आप जल्दी से आंसर बताइए। स्वीकार करना, मुस्कान, शिष्टाचार, सफलता, इसका राइट आंसर क्या है जल्दी से आप बताएंगे। दोस्तों इसका राइट आंसर होता है स्वीकार करना, ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही आंसर है, ठीक है। टच, किसी चीज को टच करेंगे यानी फील करेंगे, ठीक है। और आगे आपसे कह रहा है कि अभिवादन करना, ठीक है, अभिवादन का मतलब किसी को स्वीकार करना, किसी का अभिवादन करेंगे यानी स्वीकार करेंगे, एक्नॉलेज हम देंगे, ठीक है जी। चलो इसका बिल्कुल आंसर जो है आप दे रहे हैं, दूसरा वाला सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जल, जल्दी से देखिए, जल्दी से जल्दी से एक बार शेयर ठोक दो सभी लोग, शेयर कर दो एक बार सभी। अगला क्वेश्चन है भाई, गुड का बैड से मतलब है, अच्छे का बुरे से संबंध है, तो छत का किससे संबंध है? छत का, छत का जल्दी से बताएंगे। छत का यानी आपसे बोल रहा है कि अच्छे का विलोम शब्द बुरा है, तो छत का विलोम शब्द क्या है? कल भी ऐसा क्वेश्चन किया था, जल्दी से एक बार शेयर करो, जल्दी से एक बार लोग शेयर करो, सभी सभी लोग एक बार शेयर करो। वीडियो वीडियो ठीक चल रही है? बढ़िया, वीडियो बढ़िया चल रही है भाई, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही? एक बार बोलें जल्दी से आंसर इसका, तीसरे क्वेश्चन का आंसर, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है, थोड़े से स्पीड के साथ चलना, एक बार शेयर करो सभी जल्दी से। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, floor. Floor इसका सही आंसर है। मुगल वशील, पूजा, वेरी गुड, संजय, सभी ने सही आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं स्क्रीन पर लगा रहा हूं, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे स्पीड के साथ। आगे आपसे बोल रहा है कि शेर मांद में रहता है तो खरगोश कहां रहेगा? शेर मांद में रहता है, खरगोश कहां रहेगा? जल्दी से बोलो स्पीड के साथ, जल्दी, देर नहीं लगानी है, जल्दी से शेयर करो, जल्दी से, जल्दी से स्पीड के साथ, जल्दी जल्दी एक बार जल्दी शेयर करो सभी लोग, जल्दी। देखो गुड बैड तो रूफ को क्या कहा जाएगा, यानी अच्छे को बुरा कहा जाता है तो रूफ को, छत को क्या कहा जाएगा? दोस्तों इसका राइट आंसर कौन कौन दे रहे हैं? विजय ने ऑप्शन सी दिया है, ठीक है। उसके बाद इंटरटेनमेंट कंपनी रवि जाट ने आंसर दिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दिया है आपने। और इसके बाद प्रवीण ने, पीयूष ने, लोगों ने, सभी ने सही आंसर दिया है भाई। इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि सभी लोग सही दे रहे हैं। तीसरा, यानी जो खरगोश है वो बिल में रहता है, बिल में, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए जल्दी से लेकर के आ रहा हूं, जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए तब तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनूठापन पुरानापन तो नयापन क्या होगा? बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलिएगा। अनूठापन पुरानापन तो नयापन क्या होगा? इसका राइट आंसर। थोड़ा सा मैं अपने पास कर लेता हूं लैपटॉप को, दूर ज्यादा है, क्वेश्चन देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है ना, जस्ट सेकंड।
जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप लोग। इसका राइट आंसर क्या होगा बोलो जल्दी से। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जल्दी आप आंसर बताएंगे, जल्दी बताइएगा। देखो अनूठापन मतलब पुरानापन, तो यानी नयापन किससे होगा, नयापन, नयापन किससे होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही कह रहे हैं Sumit, Janvi, Ravi Jat very good, Manoj very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अमित वेरी गुड। भाई सभी लोग सही आंसर दे रहे हैं। डिस्कवरी यानी खोज करेंगे तो नयापन मिलेगा, उसी प्रकार से अनूठापन जो मिलता है वो पुरानापन में मिलता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए सेवा में लगाने जा रहा हूं, जल्दी से देखिए, जल्दी से एक बार शेयर कर दें सभी लोग, सभी लोग शेयर करें एक बार, जल्दी से शेयर करें। कह रहा है गुप्तचर मुखबिर, तो संवाददाता किससे संबंध होगा? भाई गुप्तचर जो होता है वो मुखबिर होता है, ठीक है, गुप्तचर का एक मुखबिर होता है, ठीक है, यानी <clears throat> डिटेक्टिव जो होते हैं उनका एक इन्फॉर्मर होता है। तो रिपोर्टर का किससे संबंध होगा? रिपोर्टर का संबंध किससे होगा? सूत्र से, और ये कह रहा है आगे संपादकीय से या समाचार से या निबंध से, निबंध से। जल्दी बताएं किससे संबंध होगा, जल्दी से स्पीड के साथ बोलिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर कौन देगा सही, जल्दी से बोलिएगा, जल्दी से। संवाददाता जो है वो सूत्रों पर काम करते हैं, किस पर काम करते हैं भाई? सूत्रों पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा सोर्स, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सिक्स का एक नंबर आंसर है, ठीक है, सूत्र या सूचना देना, तो ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर एक सही है, जो तीन दे रहे हैं वो गलत है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जल्दी से लगाने जा रहा हूं, देखिए, बोलिए इसका राइट आंसर दीजिए। विशुद्ध, प्रमाणिक, मृग तृष्णा क्या होगा? जल्दी से बोलो, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर बताएं जल्दी से, सात का राइट आंसर बताएं आप, बोलो जल्दी से। आपसे बोल रहा है विशुद्ध, प्रमाणिक है और मृग तृष्णा क्या होगा, इसका राइट आंसर बताएं जल्दी से, बोले जल्दी से, स्पीड के साथ, स्पीड के साथ, देर नहीं लगानी, शेयर कर दो जल्दी से, शेयर कर दो जल्दी, जल्दी शेयर कर दो भाई, जल्दी शेयर कर दो। क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर, क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर बताओ <clears throat> जल्दी बोलो। तो भाई इसका राइट आंसर हो जाएगा भ्रम, भ्रम। मृग तृष्णा एक भ्रम है, जबकि विशुद्ध एक प्रमाणिक चीज है। ये शुद्ध है या विशुद्ध है इसका प्रमाण होता है, और इसी के साथ साथ मृग तृष्णा जो है ये एक भ्रम है, ठीक है, ये एक भ्रम है। तो इसका राइट आंसर क्या है? भ्रम, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर। एक बार शेयर करो सभी लोग। <coughs> अगला क्वेश्चन भाई, बॉटनी प्लांट्स, आगे कह रहा है एंटोमोलॉजी, इसका राइट आंसर क्या होगा? यानी वनस्पति विज्ञान पौधे से संबंधित है, तो कीट विज्ञान किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से इसका राइट आंसर देंगे। Raju very good, Raju Patil, Surjeet very nice, Gayatri, Anjali very good, entertainment company, share करो एक बार जल्दी से शेयर करो। बहुत खतरनाक क्वेश्चंस हैं आज की जो क्लास है वो टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस है। अगर आपने ये कर लिए तो आप समझ लीजिए कि आपके एग्जाम में ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा जो यहां से बाहर होगा, ठीक है। जल्दी से एक बार शेयर करें, जल्दी से एक बार शेयर करें, जल्दी से, जल्दी से स्पीड के साथ शेयर करें भाई, जल्दी से शेयर करें।
Raja very good very good भाई, बहुत बढ़िया रवि भाई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कीड़े से संबंधित है भाई। कीट विज्ञान किससे संबंधित है? कीटे, कीड़े से, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही है संजय, वेरी नाइस। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भाई, जल्दी से अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैंने कल भी करवाया था, अगर किसी ने गलत कर दिया देख लेना, फिर देख लेना अगर गलत कर दिया, जल्दी से बोलो। देखो आपसे कह रहा है पार्लियामेंट ग्रेट ब्रिटेन, तो कांग्रेस किससे संबंधित है? जापान, भारत, नीदरलैंड या अमेरिका? जल्दी से बोलिए, जल्दी से इसका राइट आंसर बोलिए, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर जल्दी से बोलो, देर नहीं लगानी, जल्दी से बोलो, जल्दी से, जल्दी से बोलो, जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से। देखो स्पीड के साथ, स्पीड के साथ आंसर आने लगे। राजू पटेल ने आंसर दे दिया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और उसके बाद सुरजीत ने आंसर दिया है, सरिता ने, रवि जाट सही है, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, आशुतोष बहुत बढ़िया, विष्णु बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर सी यूएसए इसका राइट आंसर है, यूएसए, ठीक है। यानी पार्लियामेंट जो कहते हैं वो किस संसद को कहते हैं? ग्रेट ब्रिटेन के संसद को कहा जाता है। उसी प्रकार से कांग्रेस के संसद को कहा जाता है, तो यूएसए की संसद को क्या कहा जाता है भैया? कांग्रेस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपकी सेवा में लगाने जा रहा हूं, जल्दी से आप आंसर करेंगे, जल्दी से लीजिए। अगला क्वेश्चन आ गया, मनोविज्ञान मन से संबंधित है तो पक्षी विज्ञान किससे संबंधित है? मनोविज्ञान में मन की बातें जानी जाती हैं, ठीक है। उसी प्रकार से पंक्षी विज्ञान में किसकी जानकारी मिलती है? जल्दी से बोलो, बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से बोलो, जल्दी से। एक सौ इक्यासी लोग हो चुके हैं, जल्दी से शेयर ठोक दो सभी लोग, सभी लोग शेयर कर दो और लाइक भी कर दो। एक सौ सतासी लोग देख रहे हैं लेकिन लाइक केवल सत्तर है, तो आपसे कहना पड़ेगा बार बार लाइक के लिए, जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो। तो भैया इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर दस का, क्वेश्चन नंबर दस का है वर्ड चिड़िया। जो पंक्षी विज्ञान है वो चिड़िया से संबंधित है, ठीक है, चिड़िया से संबंधित है। जल्दी शेयर करो भाई, जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग जल्दी शेयर करो। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, देखो ये रहा अगला क्वेश्चन, ये रहा। जल्दी से बताओ भाई, आपसे कह रहा है अत्यधिक, अतिमात्र और कपटी का मतलब क्या होगा? जल्दी से बोलो, जल्दी से, देर नहीं लगानी है, देर नहीं लगानी, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग देर न करते हुए जल्दी से आंसर कर दें, जल्दी से आंसर कर दें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का समानार्थी शब्द है इसमें, समानार्थी भाई आपसे समानार्थी दे रखे हैं कि अगर अत्यधिक का समानार्थी अतिमात्र है तो कपटी का समानार्थी क्या होगा? ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए हुए हैं, जल्दी से। Mukesh very good, very good, बहुत बढ़िया मुकेश, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हो, जल्दी से। राज बहुत बढ़िया, Pooja very good, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो जोरदार जोरदार आंसर दे रहे हैं। पीयूष का भी आंसर आ गया, सीता का भी आंसर आ गया, पूजा वर्मा का भी, कमलेश, मनोज, अभिषेक, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं भैया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या है इसका राइट आंसर बताओ कौन देगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया। मनोज ने भी आंसर सही दिया, अलका ने भी, एंटरटेनमेंट कंपनी ने भी, रवि कुमार, रवि जाट, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे भैया। ऑप्शन नंबर बी क्या है? कुत्सित इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, समानार्थी है, समानार्थी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आ गया आपके लिए, ये रहा। आपसे कह रहा है कि मां बच्चे से संबंधित है तो बादल किससे संबंधित है? मां बच्चे से संबंधित है तो बादल किससे संबंधित है? जल्दी बताओ, जल्दी से शेयर करके, जल्दी एक मिनट के अंदर अंदर शेयर करो जल्दी से। पहले सभी लोग, सभी लोग शेयर करो एक बार, सभी लोग। आशुतोष, गायत्री वेरी गुड, ऋषिकांत बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं आप लोग सभी। बताइएगा जिस प्रकार से, जिस प्रकार से मां बच्चे से संबंधित है, मदर चिल्ड से संबंधित है, तो क्लाउड बादल किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से। शाइन, वाटर या वेदर या रेन किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, जल्दी से बताओ, जल्दी से, देर नहीं लगानी। बादल किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से। बारहवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, रेन। किस किसने दिया है? Ramakant, Hargyan very good, entertainment company, Ravi भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अभिषेक वेरी गुड, विष्णु, रुक्मणी बहुत बढ़िया, वेरी नाइस आंसर दिया है आप लोगों ने। देखो मां के होता है बच्चा, बादल से होती है क्या? वर्षा, ठीक। चलो इस प्रकार से संबंधित है। चलो आगे देखिएगा, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भैया। आपसे कह रहा है कि पुस्तक प्रकाशक से संबंधित है तो फिल्म किससे संबंधित है? पुस्तक जो है प्रकाशक के द्वारा तैयार की जाती है, मतलब कह सकते हैं प्रकाशक के द्वारा जो है उसको लॉन्च किया जाता है। उसी प्रकार से अगर मैं कहूं तो फिल्म को किसके द्वारा लॉन्च किया जाता है? लेखक के द्वारा, संपादक के द्वारा, निर्देशक के द्वारा या निर्माता के द्वारा? नहीं भैया, इसका राइट आंसर बताओ जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी से, जल्दी जल्दी। आपने नाम तो सुना ही होगा इसका, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या है। डायरेक्टर नाम सुना है? डायरेक्टर जिसको हिंदी में निर्देशक कहा जाता है, वही तो लॉन्च करता है मूवीज को। समझ गए बात को? चलो जल्दी से एक बार शेयर करो और इसका राइट आंसर ले लो जल्दी से। ऑप्शन नंबर तीसरा है। सन्नी राजा भाई वेरी गुड, राज बहुत बढ़िया, मनोज, आशीष, पीयूष, सपना, सन्नी, विक्रांत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं विक्रांत कुमार और श्याम कुमार बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन लीजिए, देर नहीं लगानी है, क्वेश्चन बहुत है आज, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर दीजिए भैया। आपसे कह रहा है मेन्यू भोजन से संबंधित है तो कैटलॉग किससे संबंध है? मेन्यू फूड से संबंधित है, तो आपसे पूछ रहा है कि बताइए भैया कैटलॉग किससे संबंध है? कैटलॉग, कैटलॉग होता क्या है? पहले तो ये समझ लो कैटलॉग होता क्या है। कैटलॉग जो हम अपनी बुक में जो तालिका बनाते हैं ना, तालिका जिस सूची कहा जाता है, विषय सूची, उसको कहते हैं कैटलॉग। तो यानी मेन्यू जो होता है वो भैया फूड, जब आप किसी रेस्टोरेंट पे खाना खाना जाएंगे, आप खाना खाने जाएंगे तो वहां आपको एक मेन्यू कार्ड मिलेगा। उसी प्रकार से अगर आप कैटलॉग की बात करें तो पुस्तकों के लिए जो पुस्तकालय होता है उसमें क्या मिलता है भैया? कैटलॉग मिलता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चौदहवें का ऑप्शन नंबर, एक सेकंड, चौदह का बुक, बुक सही रहेगा, पुस्तकालय नहीं बुक कहेंगे इसको, पुस्तकें, ठीक है। पुस्तकों में ही तो होता है, पुस्तक के स्टार्टिंग में जो लगा होता है सूची, वो पुस्तक के स्टार्टिंग में होती है सूची, ना कि पुस्तकालय में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे भैया। पूजा तिवारी वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आशुतोष, ऑप्शन ए है भैया। ऑप्शन बी के साथ नहीं जाएंगे क्योंकि पुस्तकालय में तो हर तरह की पुस्तक मिलेंगी, हर तरह की पुस्तक मिलेंगी, लेकिन सूची जो मिलेगी वो कैटलॉग जो मिलेगी वो कैटलॉग किसमें मिलेगी? पुस्तक में, बुक के अंदर मिलेगी। तो इसका चौदहवें का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बुक। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, देखो आपसे कह रहा है कि ढांचा मकान से संबंधित है, ढांचा मकान से संबंधित है, तो अस्थि पंजर किससे संबंधित है? अस्थि पंजर आप जल्दी बताएंगे इसका राइट आंसर पंद्रह का क्या हो जाएगा, जल्दी बोलो। जिस प्रकार ढांचा मकान बनाने के लिए आवश्यक है उसी प्रकार बताइए आप अस्थि पंजर क्या बनता है? अस्थि पंजर से ढांचा मकान से बनता है, ठीक है, तो अस्थि पंजर से क्या बनता है? शरीर बनता है, बॉडी बनती है। ऑप्शन नंबर तीसरा सही है इसका, ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन सही है। एक बार शेयर करो जल्दी से, जल्दी से शेयर करो, जल्दी से शेयर करो, एक सेकंड सभी शेयर करो एक बार। चलिए स्पीड ज्यादा तो नहीं है, एक बार बताओ भाई, थोड़ा स्पीड को स्लो करें क्या? ठीक है, स्पीड एक बार बताओ जल्दी कमेंट करके, स्पीड स्लो स्लो है या फास्ट है? ज्यादा फास्ट लग रही है मेरे को, आपके कमेंट जो है पिछले क्वेश्चनों के आ पा रहे हैं, नए वाले के नहीं आ पा रहे इतनी जल्दी। जल्दी से एक बार बताइए मुझे, थोड़ी सी स्पीड को स्लो कर लूं? चलो कोई बात नहीं, स्पीड को थोड़ा स्लो। ढांचा मकान से संबंधित है तो अस्थि पंजर जो है वो शरीर से संबंधित है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भाई, जल्दी से जल्दी से अगला क्वेश्चन देखिए। Jaya very good, very nice, बहुत सुंदर आंसर दिया आपने। चलो अगला क्वेश्चन है भैया, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपसे कह रहा है स्वाद जीवा तो चलना किससे संबंधित है? चलो बताओ जल्दी से, इसका तो आंसर आप बढ़िया तरीके से दे दोगे, ठीक है, very good very good, okay, सभी ठीक बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। फास्ट कराइए, अच्छा भैया रंजीत आप तो बहुत फास्ट हैं भाई, बहुत बढ़िया, चलो फास्ट करा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ, टेस्ट को टंग से चेक किया जाता है, ठीक है, उसी प्रकार से वॉक मतलब चलना, चलना किससे होता है बताओ जल्दी से बोलो, इसका राइट आंसर सोलह का, जल्दी बताओ कौन बताएगा। ऑप्शन है पटरी, वैसाखी, टांग या छड़ी। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तीन, रवि गुप्ता, राहुल, सुमित, जानवी, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं सभी लोग, वेरी नाइस, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बिल्कुल एकदम बेहतरीन तरीके से। इसका राइट आंसर तीन है, लेग्स, टांग। जैसे आप कहेंगे स्वाद हमें पता लगता है जीभ से, तो चलना शुरू होता है हमारा टांग से, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आप लोगों के सेवा में जल्दी से लगाने जा रहा हूं। देखिए शेयर कर दो एक बार, अगर शेयर कर देंगे तो मजा आ जाएगा एकदम भाई। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि चिमनी धुआं से संबंधित है, चिमनी धुआं से संबंधित है, तो निम्न में से चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। चार ऑप्शन है कि बंदूक गोली से संबंधित है, घर छत से संबंधित है, या चिकनी मिट्टी मृतिका से संबंधित है, चाय केतली से संबंधित है। बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो, बोलो जल्दी से। चिमनी स्मोक से संबंधित है, यानी चिमनी धुआं से संबंधित है, तो गन बुलेट से संबंधित है क्या? जल्दी से इसका राइट आंसर दीजिए। Rishikant very good, Bhuvendra Atri very good, गोली, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है, बंदूक और गोली। जिस प्रकार से सूरज कुमार ने आंसर दिया है, दीक्षा यादव ने आंसर दिया है, संजय ने आंसर दिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं। यानी कहने का मतलब यह होगा मित्रों कि अगर हम देखें तो चिमनी से धुआं निकलता है, उसी प्रकार से बंदूक से निकलती है गोली, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आप लोगों के लिए जल्दी से लगाने जा रहा हूं, जल्दी से देखिए, इनकी पीडीएफ भी आपको डलवा दूंगा मैं अपने Teligram पर, Teligram आपको पता होगा। सुरजीत जी कह रहे हैं कि शेयर करो, सभी लोग एक बार शेयर करो जल्दी से, जल्दी से शेयर करो, जल्दी शेयर करो, देर नहीं लगानी भैया, जल्दी देर नहीं लगानी, जल्दी शेयर, जल्दी शेयर, टाइम बहुत हो गया ओवर, आप लोग जुड़ नहीं पा रहे हैं इतनी जल्दी से, जल्दी शेयर करो एक बार। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, समाचार पत्र पाठक, तो रोटी किससे संबंधित है भाई? समाचार जो पत्र होगा उसको पढ़ा जाएगा पाठक के द्वारा। पाठक होता है जो किताब को, बुक को, कॉपी, किसी चीज को भी पढ़ता है, उसको पाठक कहा जाता है। रोटी के लिए क्या होता है भैया? रोटी किसी के, किसके लिए होती है? गेहूं, खरीदार, बेकर या उपभोक्ता? जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं, जल्दी से, देर नहीं लगाते हुए जल्दी से शेयर करो, सभी लोग शेयर करो। मात्र दो सौ तिरानवे लोग देख रहे हैं और केवल और केवल एक सौ तैंतालीस लाइक हैं। ये क्या कर रहे हो? जल्दी लाइक ठोक दो एक बार, फिर आगे बढ़ो जल्दी से। न्यूज़पेपर रीडर से संबंधित है तो वियर्ड, यानी कि हम कहेंगे जो रोटी है वो किससे संबंधित है? ब्रेड। ब्रेड किससे संबंधित है? ब्रेड, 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 हाँ। रोटी, रोटी किससे संबंधित है? तो भैया इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। तो किससे संबंधित है? उपभोक्ता से, उपभोक्ता से संबंधित है, उपभोक्ता से। ठीक है जी, चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए अगला question, Preeti Nayak, Manorama, very good, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर आंसर दिया है, इस बात से कोई दोहराए नहीं है, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं। जल्दी से बताइएगा इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग, जल्दी से, जल्दी से, देर ना करते हो, जल्दी जल्दी एक बार शेयर करो भैया, यार कम क्यों हो रहे हो, शेयर करो, जल्दी शेयर करो। आगे आपसे बोल रहा है कि समाचार पत्र, ये तो कर लिया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है कि बर्फ शीत, शीतलता, बर्फ का गुण होता है एक शीतलता, बर्फ जो होती है वो ठंडी होती है भैया, शीतलता होती है। आगे आपसे बोल रहा है कि बताइए पृथ्वी, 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 फिर क्या होगा? भार होता है, जंगल होता है, समुद्र होता है, गुरुत्वाकर्षण होता है। पृथ्वी का गुण क्या है? पृथ्वी का गुण क्या है? ऑप्शन बी, रवि जाट, बहुत बढ़िया आंसर दिया आपने। और उसके बाद जो है बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, Alka very good, Neha Kumari, Sakshi very good, बहुत सुंदर आंसर दिया। एक बार शेयर करो जल्दी से, जल्दी से शेयर करो दीक्षा, जल्दी शेयर करो, देर क्यों कर रहे हो, जल्दी शेयर ठोक दो एक बार, जल्दी करो शेयर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, गुरुत्वाकर्षण, ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में ये रहा भैया, आगे देखिए, आगे आगे देखिए, मकान किराए पर दिया जाता है, मकान किराए पर दिया जाता है, पूंजी, पूंजी कैपिटल किसको, किसको देते हैं बताओ भाई? मकान किराए पर, मकान से अगर किराया आएगा तो पूंजी से क्या आएगी? निवेश आएगा, धन आएगा, देश आएगा, ब्याज आएगी। बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो। Ashutosh, Indira, very good, very good, बहुत सुंदर आंसर देने का। शेयर ठोको ना, एक बार ठोको शेयर जल्दी से। अभी जितने लोग देख रहे हैं उतने लाइक तो होने चाहिए भाई, ईमानदारी तो इसी में है, बाकी जो मर्जी करते रहो, हम तो कह सकते हैं, करवा नहीं सकते आप लोगों से। जल्दी शेयर करो एक बार। Alka very good, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। राहुल बहुत बढ़िया, बहुत, अरे सुंदर आंसर है भाई, आंसर बहुत अच्छा है इसका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ब्याज जो दे रहे हैं। आशुतोष वेरी गुड, आशुतोष मिश्रा बिल्कुल, सुरजीत जल्दी से एक बार शेयर करो, जल्दी से जल्दी। अविनाश वेरी गुड, विपुल जल्दी शेयर करो भाई, शेयर करो एक बार। इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्याज, ब्याज ऑप्शन नंबर पहला ही सही है इसका, ब्याज। भाई साहब मकान से किराया आता है तो पूंजी जो होती है कैपिटल, उससे ब्याज आती है, ठीक है, उससे क्या आता है? ब्याज, इंटरेस्ट आता है।
आगे देखिए क्वेश्चन, आगे क्वेश्चन है, आगे देखिए भैया क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए, ऊर्जा जूल के समरूप युग्म चुनिए। ऊर्जा जूल से संबंध है तो आगे आप देखिए कौन सा सही है। कुल्हाड़ी से पीसना गलत है भैया, अमीटर धारा, शक्ति एम्पियर, प्रतिरोध ओम। आप जल्दी बताएं इसका राइट आंसर क्या है। अगर आपने थोड़ी सी भी फिजिक्स पढ़ी होगी तो तुरंत आंसर करोगे, देर क्यों लगाओगे। अगर नहीं पढ़ी होगी तो भैया देर लगाओगे फिर। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से बोलो, जल्दी से इसका राइट आंसर क्या है, जल्दी से बोलिए, जल्दी से, जल्दी से बोलिए। थोड़ा इंग्लिश में भी लीजिए, लो इंग्लिश में भी लीजिए, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, जल्दी बोलिए जल्दी। इक्कीसवें का राइट आंसर क्या होगा भाई, कौन बता रहा है, कौन बता रहा है इसका? चार आंसर दे रहे हैं, कमलेश जाटव वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और उसके बाद आंसर दिया है, बहुत जल्दी से नाम ऊपर निकल जाते हैं। अखिलेश ने भी सही आंसर दिया है, वेरी गुड। मुकेश ने भी आंसर सही दिया है, वेरी नाइस, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, यानी प्रतिरोध का ओम से संबंध होगा, ठीक है। इसका समरूप युग्म जो है वो है प्रतिरोध और ओम, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए, एक बार जल्दी से शेयर करो, जल्दी शेयर करो, शेयर जल्दी जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो। अगला क्वेश्चन देखिए, मैंने कल भी करवाया था आप लोगों के लिए, कल भी ये क्वेश्चन मैंने करवाया था। यानी स्मोक पॉल्यूशन करता है तो वॉर क्या करता है? मैंने बताया था कि धुआं अगर प्रदूषण करता है तो बताओ आप जो है युद्ध को किस पे लगाओगे। ये मैंने कल क्वेश्चन करवाया था, आज गलती मत कर देना इस क्वेश्चन में, जल्दी से जल्दी से शेयर करो एक बार सभी लोग। जानवी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। रामानंद व्हाट्सएप बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। विवेक बहुत सुंदर। इमरान मलिक बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं आप लोग। जल्दी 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 आंसर दीजिए इसका राइट आंसर। और भी कुछ लोग स्टूडेंट हैं तो आंसर नहीं दे रहे हैं। लाइक करो यार एक बार, सभी लोग लाइक करो यार। 170 पे अटके हुए हो, 170 से ऊपर लाइक नहीं हुए आज, कितनी बार बोल दिया, तीन बार बोल दिया। एक बार लाइक करो, चैट को बंद करो, लाइक करो एक बार, शेयर करो एक बार सभी लोग। विनाश बिल्कुल सही आंसर है। अमित चौहान ने आंसर दे दिया है, रवि जाट ने आंसर दिया है, अभि कुमार ने आंसर दिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। साक्षी ने भी आंसर दे दिया है, इसका राइट आंसर हो जाएगा विनाश। भैया जब धुआं होता है तो धुआं से प्रदूषण होता है, और अगर कहीं युद्ध होता है, वार होता है, तो उससे केवल और केवल विनाश होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगला क्वेश्चन, आवर सेकंड से मतलब है, यानी घंटे का सेकंड से मतलब है, तो तृतीयक का मतलब किससे है? यानी हम कहेंगे, हम इस तरीके से कह सकते हैं कि सबसे बड़ी इकाई जो है वो घंटा है, सबसे छोटी इकाई सेकंड है। उसी प्रकार से सबसे बड़ी इकाई में अगर तृतीयक मानता हूं तो सबसे पहली इकाई क्या है? साधारण, द्वितीयक, प्राथमिक या मध्यवर्ती? तो बताओ इसका आंसर आप लोग दीजिए जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। मनोरमा, राधेश्याम, राहुल वेरी गुड, अमन बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं आप, देर न लगाते हुए जल्दी एक बार लाइक करो, एक बार सभी लोग शेयर भी करो, जल्दी शेयर करो। रवि जाट वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दिया है आपने, बहुत बढ़िया आंसर दिया है, वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत सुंदर।
ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23 का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, प्राइमरी यानी प्राथमिक। ठीक है, ये सबसे छोटा रूप होता है इसका। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से पढ़िए और आंसर दीजिए। क्या कह रहा है देखिए, जल्दी से, जल्दी से देखिए, जल्दी से, जल्दी से देखिए। कह रहा है कि आपसे चिकित्सक उपचार से संबंधित है, तो न्यायाधीश किससे संबंधित है? न्यायाधीश किससे संबंधित है? जल्दी बताइएगा। Manoj Jatav, Dinesh very good, WhatsApp status बहुत बढ़िया, कमलेश जाटव, आप लोग, सुरजीत वेरी गुड। भाई एक मिनट के अंदर 400 पार करिए, जल्दी से 400 पार करिए। 333 लोग हो गए, शेयर कर दोगे तो तुरंत 400 हो जाएंगे, 500 हो जाएंगे, 600 हो जाएंगे, 700 हो जाएंगे। देर नहीं लगानी, जल्दी शेयर करना है। इसका राइट आंसर क्या है बताओ? अगर चिकित्सक उपचार करता है तो न्यायाधीश का क्या काम है? जज का क्या काम है? जज का काम क्या है? जज का काम होता है भैया निर्णय कराना, जजमेंट कराना। ऑप्शन नंबर दूसरा सही है। कौन कौन आंसर दे रहे हैं? इसका आंसर दे रहे हैं सुरेश वेरी गुड, और मानव वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, संजय, ओमकार, साक्षी वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं सभी लोग। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया है। डॉक्टर, डॉक्टर स्टेथोस्कोप से संबंधित है, तो इसी प्रकार से मूर्तिकार किससे संबंधित है? डॉक्टर स्टेथोस्कोप से संबंधित है, उसी प्रकार से मूर्तिकार किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से। आ, निहाई और गड़ासा, उसके बाद छैनी और खुरपा किससे संबंधित है? बोलो। मूर्तिकार जो होता है, मूर्तिकार, मूर्तिकार किससे संबंधित होता है? जल्दी बताओ। 25 का क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मैं सभी लोगों के कमेंट पढ़ रहा हूं, सभी लोगों के कमेंट पढ़ रहा हूं। क्या है कि मेरे सामने जो एलईडी चल रही थी वो बंद हो गई है, तो मैं मोबाइल में पढ़ लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। राज, ऋषिकांत वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मनोरमा वेरी गुड, मुकेश बहुत सुंदर, शिवानी, ऋषिकांत वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं आप लोग सभी। इसका जो 25 नंबर का क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है मित्रों ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, छैनी। मूर्तिकार जो है उसका छैनी से संबंध होता है, क्योंकि जिस प्रकार से डॉक्टर का जो औजार होता है वो स्टेथोस्कोप होता है, उसी प्रकार मूर्तिकार का जो है छैनी होता है औजार। चलो अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया, देखो देखो जल्दी से, देखो जल्दी से, जल्दी से देखो भैया। आपसे कह रहा है कि पढ़ना ज्ञान से संबंधित है, स्टडी नॉलेज से संबंधित है, वर्क किससे संबंधित है? कार्य, कार्य किससे संबंधित है? स्टडी नॉलेज से संबंधित है, वर्क किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। प्रयोग एक्सपेरिमेंट से संबंधित है, सर्विस यानी नौकरी से, एक्सपीरियंस अनुभव से, अपॉइंटमेंट नियुक्ति से। बोलो जल्दी से इसका राइट आंसर क्या है? जल्दी से बोलो, लाइक करते हुए, लाइक करते हुए बोलना है आपको, लाइक शेयर करते हुए बोलना है जल्दी से। 360 हो गए, 400 होने में देर नहीं है, जल्दी से बताओ, जल्दी से इसका राइट आंसर क्या है, जल्दी बोलो, जल्दी फास्ट। तो भैया इसका राइट आंसर है, जब हम बहुत ज्यादा पढ़ते हैं ना तो हमें ज्ञान मिलता है पढ़ने से, और जब हम कार्य बहुत ज्यादा कर लेते हैं तो उस कार्य से हमें अनुभव मिलता है कि अनुभव हमारा क्या रहा है, एक्सपीरियंस होता है कार्य करने से। तो ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल ठीक है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर तीसरा दिया है वो सभी बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, तब तक मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ देता हूं।
आ, आ, ये आपका मिस्टर रोहित कुमार बघेल ने भी आंसर सही दिया है, पप्पू ने भी आंसर सही दिया है, वेरी गुड। राजू पाटिल ने भी सही आंसर दिया है, वेरी गुड। सपना ने भी आंसर दिया है, बहुत सुंदर आंसर दिया है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। पश्चिम को उत्तर पश्चिम कहा जाता है, पश्चिम को उत्तर पश्चिम कहा जाता है, दक्षिण को क्या कहा जाएगा? पश्चिम को उत्तर पश्चिम कहा जाता है तो दक्षिण को क्या कहा जाएगा? बोलो भाई, पश्चिम को उत्तर पूर्व। यानी आपने देखा इस क्वेश्चन में क्या हुआ है, थोड़ा ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन में क्या क्या किया गया है। यानी उसने जो है क्लॉकवाइज 135 डिग्री घुमा दिया, पश्चिम से क्लॉकवाइज 135 डिग्री घुमाएंगे तो उत्तर पूर्व आ जाता है। घुमाकर देख लो कभी, क्या दिक्कत है, ठीक है। यानी मैं आपको बता देता हूं यहां पे करके कि मान लीजिए अगर आपके इस तरीके से ये डायरेक्शन है, मैं यहां पे बताता हूं, ये डायरेक्शन है पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, इस तरीके से सब डायरेक्शंस होती हैं, सब डायरेक्शंस होती हैं। आपसे कह रहा है कि अगर अगर पश्चिम को उत्तर पूर्व कहा जाता है, ये पश्चिम है, इसको उत्तर पूर्व कहा जाता है, तो 90 और 45 135 डिग्री आपने क्लॉकवाइज घूमना है। उसके बाद कह रहा है कि बताइए दक्षिण को क्या कहा जाएगा, यानी इस दक्षिण को क्या जा, कहा जाएगा, तो 90 और 45 आप घूमेंगे तो ये वाली दिशा कौन सी होती है, उत्तर पश्चिम राइट आंसर है, उत्तर पश्चिम इसका राइट आंसर है, उत्तर पश्चिम, यानी ऑप्शन आपका पहला वाला बिल्कुल सही आंसर है। जल्दी से बोलिए, 386 लोग हो गए, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए। इसमें जो आंसर दे रहे हैं ना तीसरा, वो बिल्कुल गलत आंसर दे रहे हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। पीयूष ने सही आंसर दिया है, गायत्री ने सही आंसर दिया है, Ashish, Kamlesh, Pappu, Sapna, Manjeet, very good very good, बहुत बढ़िया। करू ने भी सही आंसर दिया है, अंकिता ने भी सही आंसर दिया है, बहुत सुंदर आंसर दिया सभी लोगों ने। अगला क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर लगाने जा रहा हूं, बताओ समझ आ गया नहीं आया क्वेश्चन, बताइए बताइए। आगे आपसे क्वेश्चन आ गया है कि मरुधान को मरुस्थल कहा जाता है, तो सागर को क्या कहा जाएगा? सागर को बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से राइट आंसर, बोलो बोलो जल्दी से, देर ना करते हुए जल्दी आंसर करो जल्दी से। ओशन को डेसर्ट कहा जाता है, डेजर्ट कहा जाता है, तो शी को क्या कहा जाएगा? शी यानी सागर, सागर यानी मरुधान। मरुधान क्या होता है पहले तो ये समझ लीजिए, मरुस्थल क्या होता है? मरुस्थल होता है एक बहुत बड़ा एरिया जिसमें हम कह सकते हैं कि रेगिस्तान टाइप का होता है मरुस्थल, ठीक है, जहां पे भूमि होती है, बहुत ज्यादा भूमि होती है, और उसी भूमि में मरुधान होता है जहां पेड़ पौधे होते हैं बहुत ज्यादा, और थोड़ा बहुत जो है पंछी वगैरह रहने के लिए मनुष्य रहते हैं, उसको मरुधान कहा जाता है, ठीक है, जहां पानी की व्यवस्था हो, जहां पेड़ों की व्यवस्था हो, पानी की व्यवस्था हो। उसी प्रकार से सागर में क्या होता है? सागर में जहां रहने की जगह होती है उसमें उसको क्या कहा जाता है? द्वीप, आइसलैंड उसको कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। तो इसी के साथ हम चलेंगे। सभी लोग जल्दी से राइट आंसर दे रहे हैं भाई, बहुत बढ़िया। राहुल, गौरव, वेरी गुड, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन, उससे पहले मैं आप लोगों के आंसर पढ़ लेता हूं। अमित ने, प्रहलाद ने आंसर दिया है, रजिया खान ने भी आंसर सही दिया है, सोनाली ने, नेहा ने, जया ने, very good, Avinash very good, Ravi Kumar बहुत बढ़िया, लखवीर, योगेश, अंकिता बहुत बढ़िया। क्या करें, हमारा नाम नहीं ले रहे हैं, आपका नाम ले लिया अंकिता, ठीक है। Pradeep, Vishal, Neha, very good very good.
यार सभी लोग शेयर कर दो एक बार, क्या कर रहे हो आज, मतलब ठंड मान गए क्या? जल्दी से बताओ। आपसे कह रहा है कि कौन कौन बत्तख करती है तो हिन हिनाना, हिन हिनाहट कौन करता है? बोलो जल्दी से, ऑप्शन आपके सामने। क्या लोमड़ी करती है? नहीं करती है। क्या मेढक करता है? नहीं करता। बिल्ली करती है? नहीं करती। भैया कौन करता है? हॉर्स, घोड़ा करता है। जब अगर कहां कहां बत्तख करती है तो हिनहिनाहट कौन करता है? घोड़ा करता है। ऑप्शन नंबर दूसरा ठीक है, ऑप्शन नंबर दूसरे के साथ चलेंगे, ऑप्शन नंबर दूसरे के साथ चलेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में देखिए, जल्दी से जल्दी से देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी, कह रहा है आपसे, आपसे क्या कह रहा है देखिए, आपसे बोल रहा है कि सिपाही रेजिमेंट में होता है तो घोड़ा कहां होता है? घोड़ा कहां होता है? सिपाहियों को जब इकट्ठा कर दिया जाता है तो उसको कहा जाता है रेजिमेंट। तो उसी प्रकार से घोड़ा को, घोड़ों को जब इकट्ठा कर दिया जाएगा, बहुत से घोड़े आ जाएंगे, तो उसको क्या कहा जाएगा? नौसेना? बिल्कुल नहीं कहा जाएगा। बेड़ा कहा जाएगा? नहीं, नहीं कहा जाएगा। अश्वरोही सेना नहीं कहा जाएगा। झुंड कहा जाएगा, झुंड कहा जाएगा, बिल्कुल सही बात है, इसको झुंड कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? झुंड। थर्टी का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर होगा, चौथा, तो इसको झुंड कहा जाएगा। ठीक है, जल्दी एक बार शेयर करो, शेयर ठोको एक बार सब, जल्दी से जल्दी शेयर करो एक बार, जल्दी शेयर करो, जल्दी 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 शेयर करो, जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो। राहुल कुमार वेरी गुड, बहुत बढ़िया। शमा जी, सुनील वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में लगा दिया है, जल्दी से पढ़िए क्वेश्चन को, जल्दी से क्वेश्चन को पढ़िए भैया। आपसे कह रहा है फोटो फिल्म, तो फोटो स्टेट कहां होगी? बोलो जल्दी से। देखो आंसर दे रहे हैं काफी student, Satyavati, Ravi Kumar, Krishna, Murari, Nitin, Abhishek very good, Ranjana, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं सभी लोग, बहुत बढ़िया। राजू वेरी गुड भाई, शेयर करो एक बार सभी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अमन गुप्ता बिल्कुल। चलो इसका राइट आंसर दो भाई। अगर फोटो को फिल्म कहा जाता है तो फोटो स्टेट को क्या कहा जाएगा? फोटो स्टेट को, भाई साहब सुनना, फोटो जो होता है ना उसको जो फिल्म पे उतारा जाता है, एक फिल्म पे उतारा जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से फोटो स्टेट को किस पे उतारा जाता है? कागज पे। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। एक बार शेयर कर दो यार, जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग, जल्दी शेयर करो, चार सौ पार करो जल्दी से, जल्दी चार सौ पार करो जल्दी से, देर न करते हुए जल्दी चार सौ पार, जल्दी से स्पीड के साथ जल्दी। देखियो अगला क्वेश्चन देखो जल्दी से, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है यथार्थ प्रमाणिक होता है तो मरीचिका किससे संबंधित है? यथार्थ प्रमाणिक होता है, यथार्थ यानी यथार्थ एक प्रमाणिक है, शब्द है, और आपसे कह रहा है मरीचिका क्या होता है? इसको मैरिज कहा जाता है। बोली जल्दी से इंग्लिश में इसका राइट आंसर क्या है थर्टी टू का, बोलो जल्दी से, बोली बोली जल्दी से, बोलो जल्दी से। इसके समानार्थी शब्द हैं, समानार्थी शब्द हैं, समानार्थी शब्द हैं। शेयर कर दो सभी लोग। ए आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। टाइम बताएं, साढ़े पांच बजे, अब की बार चार सौ पार, जल्दी करो भैया, जल्दी करो, चार सौ पार यार, मजा नहीं आ रहा। अगला क्वेश्चन लगाएंगे, जल्दी चार सौ पार करो फिर जल्दी से। देखो इसका राइट आंसर है, यथार्थ जो होता है वो एक समानार्थी उसका प्रमाणिक होता है, और मरीचिका जो होता है वो एक भ्रम होता है, मैंने भ्रांति होती है, भ्रांति, ठीक है, भ्रम या भ्रांति मैंने आपको कल भी बताया था, ठीक है। तो रेगिस्तान में जो होता है उसको क्या बोलते हैं, मरीचिका बोला जाता है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया, जल्दी से ध्यान दीजिए। देखो शौक आनंद सुख का क्या होगा? जो शौक होगा तो आनंद होगा, सुख होगा तो क्या होगा? सैरो जॉय तो प्लेजर का मतलब क्या होगा? बोलिए जल्दी से, राइट आंसर दीजिए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से। कल 600 पार थे, आज 300 पार नहीं हो रहे। जल्दी शेयर करो एक बार यार सभी लोग, जल्दी शेयर करो, जल्दी जल्दी शेयर करो। काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन तो बना करके आया हूं आप लोगों के लिए, बहुत बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चंस लेकर के आया हूं। जल्दी शेयर करो एक बार, जल्दी से शेयर करो, जल्दी शेयर, देर नहीं लगानी, जल्दी। राहुल कुमार जल्दी शेयर करो भैया, रवि दिनेश शेयर करो यार, ऋषिकांत आप भी शेयर करो। 500 तभी तो होंगे जब आप शेयर करोगे, शेयर ही नहीं कर रहे। जल्दी शेयर करो सुरजीत, जल्दी शेयर करो संजय यादव, जल्दी से। इसका राइट आंसर क्या है जल्दी बताओ, बोलो जल्दी से। 33 का राइट आंसर क्या है जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। देखो मेरे प्यारे मित्रों, शौक का आनंद यानी ये विलोम शब्द है। जब शोक, शोक जो होता है ना, शोक, शोक का जो आनंद होता है, और जब हमें सुख होगा तो इसको विलोम शब्द जो होगा वो होगा पेन, यानी दुख होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर आपका दूसरा वाला बिल्कुल सही है, दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में, देखिए जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए, पढ़िए इसको, राइट आंसर दीजिए जल्दी से, शेयर करिए जल्दी से एक बार। आप शेयर नहीं कर रहे हैं सभी लोग, शेयर करो एक बार, देखो बढ़ गए, ऐसे ही बढ़ेंगे धीरे धीरे, जैसे शेयर करोगे बढ़ते चले जाएंगे। आपसे बोल रहा है भैया नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है कि शल्य चिकित्सक जो होता है वो चिमटी से संबंध रखता है, तो उसी प्रकार से डॉक्टर नुक्सा, शरणार्थी शरणस्थान, लोहार हथौड़ी या ड्राइवर ब्रेक ऑयल, किससे संबंध है? बोलो 34 का राइट आंसर बोलो जल्दी से बोलो। Bharti Kushwaha very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Raj Agarwal very good, Manoj Jatav Manorama, बहुत सुंदर बहुत सुंदर बहुत सुंदर। जल्दी से एक बार शेयर करो, जल्दी से जल्दी से शेयर करो, जल्दी से जल्दी से शेयर करो, जल्दी से जल्दी शेयर करो, जल्दी जल्दी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बोलो, कौन बताएगा? 34 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी लोहार हथौड़ा। भैया जो डॉक्टर होते हैं ना, डॉक्टर यानी चिकित्सक जो होते हैं, शल्य चिकित्सक, उनका जो औजार है वो चिमटी है, उसी प्रकार से लोहार का जो औजार है वो हथौड़ा है। ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही है। एक बार शेयर करो सभी लोग। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भैया, अगला क्वेश्चन जल्दी से जल्दी से आंसर करिए, जल्दी से, देर ना करते हुए जल्दी आंसर करिए जल्दी से। देखो Ashish Rajput very good, Satyavati very good, Gayatri, Shahnaz Khan, Sanjay Yadav, Ravi Jat, Rahul Kumar very good, Mukesh very nice, Lakhvir, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। प्रदर्शन तो अच्छा है, लेकिन एक बार शेयर कर देंगे तो एकदम मजा आ जाएगा। सभी लोग एक बार शेयर कर दो जल्दी से। आप बताइएगा, संपादक पत्रिका से संबंध रखता है, तो आगे आपको ऑप्शंस दे रखे हैं कौन सा मैच करता है। उपन्यास लेखक, कविता कवि, कुर्सी बढ़ई या निर्देशक फिल्म, कौन सा ऑप्शन इसका सही है? 35 का राइट आंसर बताएंगे आप लोग, 35 का राइट आंसर बताएंगे जल्दी से।
जो संपादक है वो पत्रिका का प्रकाशन करता है, उसी प्रकार से फिल्म का कौन करता है? बोलो जल्दी से, कौन करता है बोलो भैया। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया आंसर दिया है रवि जाट, बहुत सुंदर आंसर दिया है आपने, और संजय ने भी आंसर दिया है, इंटरटेनमेंट कंपनी ने आंसर दिया है, रवि गुप्ता ने भी, प्रदीप कुमार ने भी, काजल ने भी आंसर सही दिया है। भाई देखो, जैसे संपादक जो है वो पत्रिका को जो है संपादन करता है, उसको बेचने का काम करता है, उसी प्रकार से निदेशक फिल्म का जो डायरेक्टर डायरेक्टर होता है उसी प्रकार से वो उसका जो है निर्देशन करता है। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में है। अगला क्वेश्चन है भाई, धागा कपड़ा तो तार किससे संबंध है? बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो, जल्दी से, जल्दी से शेयर करो एक बार, सभी लोग शेयर करो, जल्दी से शेयर करो, जल्दी एक बार भैया शेयर करो यार, नोटिफिकेशन नहीं आया क्या आपके पास आज? जल्दी बताओ। कह रहा है धागा कपड़ा से संबंध करता है, रखता है, तो तार किससे संबंध रखता है? बोलो बोलो जल्दी से, देर ना करते हो, जल्दी बोलो भाई, ठंड मानने हो क्या? चलो एक एक कप चाय आप लोगों के लिए जल्दी से भिजवा रहा हूं, जल्दी शेयर करो तब तक एक बार जल्दी से। आप लोगों के लिए चाय बन रही है, एक एक कप सभी के लिए चाय आएगी, एक बार जब तक शेयर करो जल्दी से। ये कह रहा है आपसे धागा कपड़े से संबंध रखता है तो तार किससे संबंध रखता है? बोलो। अगर मैंने कहा है कि धागा जो होता है, धागा, उसको आप आ, आ, काफी इकट्ठा करेंगे तो उससे बनेगा क्या? कपड़ा बनेगा। और तार को इकट्ठा करके उससे बनाया जाता है क्या? जाली बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर दूसरा मैं इसका राइट आंसर है, दूसरा वाला सही राइट आंसर है। ठीक है, जल्दी शेयर करो एक बार। विकास बहुत बढ़िया, रवि यादव बहुत बढ़िया, जयप्रकाश, रवि जाट, पप्पू, विनोद बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। इसका राइट आंसर है जाली, ऑप्शन नंबर दूसरा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आपके सामने अगला क्वेश्चन है, यस्टरडे टुमारो तो मार्च क्या होगा? यस्टरडे टुमारो तो मार्च का क्या होगा? बोलो जल्दी से बोलो। यस्टरडे टुमारो यानी कल, बीता हुआ कल, बीता हुआ कल। ठीक है, एक सेकंड होल्ड करो जल्दी से, एक बार जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग। चलिए, मुझे लग रहा है स्पीड ज्यादा हो रही है आज, है ना? चलो स्पीड को थोड़ा सा स्लो करते हैं। काफी स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर क्वेश्चन जो है वो पहले ही निकल जाता है और हम आंसर देते हैं तो लेट हो जाते हैं। चलो कोई बात नहीं। ये कह रहा है कि आपसे गत कल यानी बीता हुआ कल का मतलब है आने वाला कल, यानी यस्टरडे का मतलब है टुमारो, तो मार्च का मतलब क्या होगा? मार्च का अप्रैल क्या, मार्च का मतलब क्या होगा? अप्रैल, मई, जनवरी, जून। बताओ, अप्रैल, मई, जनवरी, जून। तो इसका आंसर तो मैंने बोल ही दिया पहले ही, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्च के बाद अप्रैल आता है। जैसे आपने कहा कि गत गत कल से पहले आगामी कल आएगा, तो मार्च के बाद आएगा अप्रैल, तो ऑप्शन नंबर एक सही है इसका। जल्दी एक बार शेयर कर दो, ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी सेवा में लगाने जा रहा हूं, जल्दी से देखिए, जल्दी से देखिए, जल्दी से, जब तक मैं कमेंट पढ़ूंगा आप लोगों के। देखो इसमें जो है रमेश यादव वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गायत्री बहुत सुंदर, सुमित एंटरटेनमेंट कंपनी, एक बार शेयर करो सभी लोग, सभी लोग शेयर करो, 500 प्लस करने, 500 प्लस का टारगेट बनाओ जल्दी से, 500 प्लस का टारगेट बना लो जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। कह रहा है आपसे द्विशाखन विभाजन विरक्ति क्या होगा इसका राइट आंसर अड़तीस का? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। समान अर्थ है ये, द्विशाखन का समान जो है वो विभाजन होता है, और विरक्ति का क्या होगा? विरक्ति का क्या होगा? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा भैया डेटेस्ट यानी अरुचि इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन। अभी तक किसी ने नहीं दिया इसका राइट आंसर भैया, किसी ने नहीं दिया, किसी ने नहीं दिया। अरे क्यों नहीं दे रहे आंसर यार? तीसरा तो कोई नहीं दे रहा, कोई नहीं दे रहा, कोई नहीं, अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया भैया। मनोज का आया है पहला, मनोज का आ गया है, चंद्रशेखर का भी आ गया है भैया, बहुत बढ़िया चंद्रशेखर। आगे अगला क्वेश्चन आपके लिए मैं लगाने जा रहा हूं। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, सुंदर सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको देर तो लगेगी क्वेश्चन को करने में क्योंकि उतना ज्यादा इजी नहीं है। देखो पक्षी विज्ञान पक्षी से संबंधित है, पक्षी विज्ञान पक्षी से संबंधित है। चीकू भाई जल्दी से आंसर दो, जल्दी से आंसर दो। आपकी अपनी सिटी क्यूटी नेहा, अच्छा जी ये बात है क्या, चलो चलो बहुत बढ़िया। रवि गुप्ता वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मनोरमा आप स्माइल करते हुए अच्छे लगते हैं, तो हंसूंगा तो तब जब पहले आप 500 प्लस करो, फिर हंस के दिखाऊंगा कैसे हंसता हूं मैं खतरनाक तरीके से। जल्दी से बताओ आप, पक्षी विज्ञान पक्षी से संबंधित है तो पुरातात्विक किससे संबंधित है? जो जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी से बोलिए भैया। 39 का राइट आंसर क्या हो जाएगा बोलो? इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्टिफैक्ट्स, ठीक है, यानी कि अश्मोपकरण इसका राइट आंसर है, आर्टिफैक्ट्स, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही है, एक के साथ लॉक कर दो भाई, एक के साथ लॉक कर दो। अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन लीजिए भैया। देखो इसका राइट आंसर दीजिए जल्दी से, मैं कमेंट पढ़ लूं आप लोगों की। जल्दी शेयर करो यार, शेयर नहीं कर रहे, शेयर करो एक बार जल्दी से, ठोको शेयर जल्दी से, ठोको शेयर जल्दी, ठोको ठोको जल्दी जल्दी शेयर करो। नेहा कुमारी एक बार शेयर करो जल्दी से, जिनके नाम ले रहा हूं जल्दी से शेयर करो जल्दी। श्रेया अग्रवाल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सुरजीत बहुत बढ़िया, वेरी गुड। रवि यादव बिल्कुल बहुत बढ़िया। चलो जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। इच्छा जल्दी बताओ, कम हो रहे हो, कम क्या हो रहे, ठंड मान गए, जल्दी शेयर करो इसका राइट आंसर। कह रहा है लोमड़ी चालाक होती है, खरगोश क्या होता है? खरगोश क्या होता है? साहसी होता है? बिल्कुल नहीं होता साहसी। खतरनाक होता है? बिल्कुल भी नहीं होता। क्या होता है? क्रूर होता है? कहां क्रूर होता है? डरपोक होता है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, डरपोक होता है, ठीक है। शेयर करो जल्दी से, शेयर करो, नहीं आप भी खरगोश बन जाओगे, जल्दी शेयर करो। अगर लोमड़ी बनना है तो जल्दी शेयर करो, एक बार शेयर करो जल्दी से, शेयर करो, शेयर। देखो भैया, देखो अगला क्वेश्चन आ गया है कि दुख में चीख निकलती है तो प्रसन्नता में क्या निकलता है बोलो। जब हम दुख होंगे, जब हमें बहुत ज्यादा शेरो होगा, ठीक है, दुख होगा, दर्द होगा, तो क्या निकलेगा? चीख निकलेगी, निकल गई। प्रसन्नता होगी तो क्या निकलेगा बोलो? आनंद आएगा? नहीं आएगा। अप्रसन्नता होगी? नहीं होगी।
रोना आएगा? अरे रोगे क्या प्रसन्नता में, हंसी आएगी, हंसना शुरू कर दोगे जैसे 500 प्लस दिख जाएंगे, हंस के दिखाऊंगा फिर आपको। जल्दी शेयर करो, एक बार शेयर करो जल्दी से। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए। प्रकाश अंधकार को दूर करता है तो ज्ञान, ज्ञान किसको दूर करता है? जल्दी से बोलिए, बहुत सुंदर सा क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में हाजिर है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से। Yogesh, Surendra, Raju Patel, Brajesh Tripathi, Deepika, very good, Shivani, Satyam, Ajay, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आप लोगों के लिए हैं, बहुत सुंदर सुंदर क्वेश्चन एकदम सजा सजा करके आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। अजय जल्दी से आंसर दो भैया, जल्दी से, जल्दी से। शिवानी जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दीजिए भैया जल्दी से। अजय बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अमित आपने भी सही कहा है। और उसके बाद शहनाज, एमपी पुलिस के लिए मैथ्स की क्लास चालू करो। बिल्कुल बिल्कुल, हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है एग्जाम गढ़, उस चैनल पे जो है राहुल सर मैथ लेकर के आ रहे हैं, तो जिसको भी मैथ पढ़ना है भैया जाइए और एग्जाम गढ़ पे विजिट करिए और मैथ देखिए सर का। जल्दी से देखिए, प्रकाश अंधकार को दूर करता है तो ज्ञान जो है किसको दूर करता है भैया? अज्ञान, अज्ञान को दूर करता है, चमक को दूर करता है और रचनाशील को दूर करता है। तो इसका right answer option number A ही है, अज्ञान को दूर कर देगा, सभी ज्ञानी हो जाएंगे अगर ज्ञान हो जाएगा तो। ऑप्शन नंबर इसका बिल्कुल सही आंसर है ये। जल्दी से अगला क्वेश्चन देखिए, आप लोगों की सेवा में आ गया, जल्दी से देखिए, जल्दी से। कह रहा है स्टेथोस्कोप जो है हृदय स्पंद है, तो तापमान किससे संबंध है? बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से बोलिए, बोलिए जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से बोलिए, कौन बताएगा इसका? Round take movie, west of west, Ajay Kumar, Omkar, आ, मैं भी तो देता हूं सर, वेरी गुड भैया ओमकार जी, आपका नाम ले लिया मेरे भाई, आपका नाम ले लिया, कैसे दिल को छोटा कर रहे हो आप तो, हम तो आपका नाम जपना शुरू कर देंगे, एक बार नौकरी तो लग जाए आपकी। जल्दी से देखो, स्टेथोस्कोप जो होता है ना, उससे हृदय की जो कंपन होती है, धक धक धक, इसको मापा जाता है। उसी प्रकार से तापमान, तापमान किससे मापा जाता है बोलो, किससे मापा जाएगा? पारे से ना, ऊष्मा से ना, तापमापी से। हाँ सही कह रहे हो, थर्मोमीटर से मापा जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही है। ऑप्शन नंबर डी किस किसने दिया है बोलो जल्दी से। शिवानी ने सही आंसर दिया है। पारा, अरे भैया अजय कहां खो रहे हो यार, पारा कैसे हो जाएगा भाई? इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्मामीटर, ठीक है, thermometer, option number D thermometer, ठीक है। थर्मामीटर देखा तो होगा ही आपने कैसा होता है थर्मामीटर। चलो आगे देखिए, नहीं देखा तो दिखा देंगे किसी दिन। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए भैया क्या कह रहा है। वसंत ग्रीष्म, वसंत ग्रीष्म, तो आगे भैया आपसे बोल रहा है कि कौन सा सही है। रविवार, सोमवार, बृहस्पतिवार, बुधवार, मंगलवार, शुक्रवार, शुक्रवार, सोमवार। पता लग जाएगा आपको अगर थोड़ा सा भी हिंदी में पता होगा कि वसंत ग्रीष्म क्या होता है। जल्दी से बोलिए, क्वेश्चन नंबर 44 है, जल्दी बताइएगा। वसंत के बाद जो है ग्रीष्म आता है, तो बताइए आप रविवार के बाद क्या आता है? सोमवार। बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक ही सही है आपका, एक ऑप्शन बिल्कुल सही है भैया, बिल्कुल सही आंसर दिया आप लोगों ने, बिल्कुल आंसर सही दिया है। और ये क्या कह रहे हैं, आपकी अपनी क्यूटी नेहा, मेरा नाम नहीं लिया, अरे आपका नाम ले लिया क्यूटी, आपका नाम नहीं लेंगे तो किसका लेंगे? हाँ जल्दी से बताओ, बोलो आ गया समझ। इसका राइट आंसर है पहला ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है। बोलो जल्दी से शेयर करो, बोलिए जल्दी से, जल्दी से शेयर करिए। अगला क्वेश्चन भैया बड़ा सुंदर सा है, लेकिन देखने से पहले लाइक कर देना क्लास को और शेयर कर देना, क्योंकि इतने सुंदर क्वेश्चन आपको दूसरी जगह कहीं मिलने वाले नहीं है। पिंकी यादव जल्दी से बोलिए। केवल शिवानी का नाम लेते हैं। अच्छा, मेरे घर से हैं क्या शिवानी, जो उनका नाम मैं बार बार लूंगा? बताओ, सभी लोग मेरे लिए तो बराबर हैं भैया। यहाँ गोविंद भी उतना ही मायने रखता है जितना कि जयदीप यादव रखता है, उतना ही मुकेश कुमार भी रखता है भैया। सब मेरे लिए बराबर हैं, कोई नहीं है, ठीक है, सब बराबर हैं भैया, सब बराबर हैं मेरे लिए। जल्दी शेयर करो। कह रहा है वास्तुकार भवन से संबंध है, ठीक है, यानी आर्किटेक्ट जो है वो बिल्डिंग से संबंधित है। तो उसी प्रकार आपसे कह रहा है कि स्टैच्यू मेकर यानी मूर्तिकार किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से बोलिए, इसका राइट आंसर क्या है? संग्रहालय या पाषाण या छैनी या प्रतिमा? बिल्कुल बिल्कुल, देखो मुझे तो पता लग गया इसका राइट आंसर। अब मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी सही आंसर दे रहे होंगे, मैं उम्मीद करता हूं आप लोग भी सही आंसर दे रहे होंगे कि मूर्तिकार जो होता है वो क्या बनाता है, क्या बनाता है, जल्दी बताओ। बिल्कुल, बहुत बढ़िया Suraj, Sonu very good, Santosh, Maya, Ravi Jat very good भाई, इमरान अली बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अजय ओमकार बहुत बढ़िया आंसर दे दिया। इतना जल्दी इतना अच्छा आंसर कैसे दे दिया भैया इसने? प्रतिमा आंसर है इसका, राइट आंसर ऑप्शन डी है, ठीक है, प्रतिमा। चलो अगला क्वेश्चन है भैया, देश का संबंध राष्ट्रपति से है, देश का संबंध राष्ट्रपति से है, तो राज्य का संबंध किससे होगा? राज्य का संबंध किससे होगा? ठोको ठोको शेयर, जल्दी जल्दी शेयर करो, ठोको यार शेयर, जल्दी से जल्दी शेयर करो, जल्दी ठोको, जल्दी शेयर, शेयर करो जल्दी से। चार सौ तिहत्तर, चार सौ तिरासी पर अटक जाते हो, मुझे पांच सौ नहीं दिखा रहे, खुश नहीं होने दोगे? जल्दी शेयर करो यार, एक बार जल्दी से जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर, जल्दी शेयर करो। सर की सिस्टर है शिवानी, हाँ शिवानी सिस्टर है, ये मान लो आप भी सिस्टर हो, ठीक है, मनोरमा आप भी सिस्टर हैं, सभी सिस्टर ही हैं यहाँ पे, चिंता मत करो, ठीक है। एक बार शेयर करो जल्दी से। देश में राष्ट्रपति होता है भैया, राज्य में कौन होता है? राष्ट्र राज्य में जो होता है वो होता है राज्यपाल, ठीक है, राज्यपाल। अगर देश में होता प्रधानमंत्री तो राज्य में होता मुख्यमंत्री। जिस प्रकार से देश में राष्ट्रपति दे दिया तो भैया यहां पे राज्य में क्या होगा? राज्यपाल। तो इसका राइट आंसर है राज्यपाल, ठीक है। पांच सौ पार, अब की बार पांच सौ पार, जल्दी करो जल्दी करो, देर नहीं। ऑप्शन नंबर डी है गवर्नर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी गवर्नर है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए कि मैरिज यानी कि मरीचिका जो होता है वो रेगिस्तान में होता है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि आकाश में भ्रम होता है? नहीं होता है भैया, नहीं होता है। आगे कह रहे हैं वर्षा इंद्रधनुष में होती है? नहीं होती है, नहीं होती है। प्रतिबिंब दर्पण में होता है? प्रतिबिंब और दर्पण तो दोनों एक ही चीज है। तो आगे देखो आपसे कह रहा है कि इंद्रधनुष आकाश में होता है, बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है। अब मैं किस पर देखो कौन कौन आंसर सही देंगे, देखो ललिता लोहित ने भी आंसर सही दिया है, राहुल कुमार ने भी आंसर सही दिया है, लखनऊ ने भी आंसर सही दिया है, सोनाली बहुत बढ़िया आंसर दिया है आपने, बहुत सुंदर बहुत सुंदर बहुत सुंदर, मुकेश सत्यम बहुत बढ़िया, मुकेश बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, रवि जाट ने भी आंसर सही दिया है, वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंद्रधनुष आकाश। इंद्रधनुष जो है वो एक आकाश में दिखाई देता है और मरीचिका जो है एक भ्रम है जो हमें रेगिस्तान में दिखाई देता है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में, बहुत खतरनाक तरीके से देखिए, अ, अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन है, जल्दी से शेयर कर दो एक बार, शेयर करो जल्दी से, शेयर करो, शेयर करो जल्दी, शेयर करो जल्दी, शेयर करो जल्दी, शेयर करो, शेयर करो जल्दी से।
शेयर करो जल्दी, शेयर करो यार, जल्दी शेयर करो, 500 होने वाले, शेयर करो यार जल्दी से। जुलूस शोभा यात्रा यानी मार्ग, जुलूस जो होता है वो मार्ग होता है, पृथ्वी किस पे होता है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर है 48, कौन बताएगा इसका राइट आंसर? जल्दी बताएंगे, जल्दी से। 48 का राइट आंसर क्या है? जल्दी बताएं, जल्दी से, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं, बोलो बोलो जल्दी से। 490 हो गए, 500 होने वाले, इसका राइट आंसर जल्दी से बताओ। मैं बताऊंगा तब जब 500 हो जाएंगे। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, इसमें 500 करो, मैं आंसर बता रहा हूं इसका जल्दी से। देखिए जल्दी से आप लोग बता रहे हैं, नितिन यादव 3 बता रहे हैं, और बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कामिनी यादव, कामिनी यादव, अनिल बहुत बढ़िया, जयप्रकाश बहुत बढ़िया, विनोद बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो 500 तो आप होगे नहीं, लेकिन आंसर ले लीजिए भैया। जिस प्रकार से जुलूस जो होता है ना, वो एक निश्चित मार्ग पर होता है, जुलूस जो निकाला जाता है वो एक निश्चित मार्ग पर निकाला जाता है। उसी प्रकार से जो पृथ्वी है वो ऑर्बिट यानी राजमार्ग पर चलती है, ऑर्बिट में, ऑर्बिट में एक उसका भी निश्चित गुलाब होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में लगा देता हूं। आप तो नहीं करेंगे मेरी मनोकामना पूरी, लेकिन मैं कर देता हूं आपकी। चलो अगला क्वेश्चन आ गया 49 नंबर का। देखिए भैया कह रहा है विद्यार्थी पुस्तक से संबंधित है, डाकिया किससे संबंधित है? डाकिया। विद्यार्थी पुस्तक को पढ़ता है, डाकिया किसको पढ़ता है? किसको बताओ? वितरण को, साइकिल को, डाक को, वर्दी को? बोलो कौन सा राइट आंसर है? बोलो बोलो जल्दी से, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय, जल्दी से बताओ राइट आंसर क्या है, जल्दी बताओ, जल्दी बोलो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डाक। ठीक है, मेल। ठीक है जी। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए भैया, इसका राइट आंसर डी है। अगला क्वेश्चन 50 50 क्वेश्चन आ गया। कॉफी में कैफीन होता है, तंबाकू में क्या होता है? बोलो तंबाकू में क्या होता है? बोलो जल्दी से बोलो। कॉफी में कैफीन होता है, होता है नहीं होता है? कॉफी तो पीते ही होगे, और कॉफी नहीं पीते तंबाकू तो खाते ही होगे। जल्दी बताओ तंबाकू में क्या होता है? टेनिन होता है, नोवाकेन होता है, और एलेक्सिन होता है, या निकोटिन होता है? बोलो कौन बताएगा इसका? तो ऐसा आंसर है कि ऐसा कोई भी एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा तुरंत खटाक से आंसर ना दे रहा होगा। जल्दी बताओ इसका क्या होता है भैया, तंबाकू में क्या होता है? बोलो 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 जल्दी से, देख तो लूं एक बार, ऐसा भी कोई बढ़िया आदमी है जो गलत आंसर दे रहा है। आ, मनोरमा ने स्टेटस पे लगा दिया, thank you Manorama, thank you, thank you very much, happy, very good, बहुत बढ़िया। रजत चतुर्वेदी, राज वेरी गुड भाई, ऑप्शन नंबर 4 दे रहे हैं। जया, संजय यादव, सोनाली बहुत बढ़िया, दीपांशु, रूपाली, रूपाली बहुत बढ़िया आंसर दिया आपने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तंबाकू का, तंबाकू में जो पाया जाता है वो निकोटिन पाया जाता है, निकोटिन ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे भैया, ऑप्शन नंबर डी के साथ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखो, नारियल तेल तो फल क्या होता है? बोलो जल्दी से। नारियल तेल से संबंधित तो फल किससे संबंधित है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। 500 पार करो जल्दी, 500 पार करो, 504 हो गए जल्दी से, 504 हो गए जल्दी, शेयर करो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, जल्दी जल्दी आगे बढ़ो, 600 करो, अब 600 करो, 600 करो, आपका टारगेट कभी खत्म नहीं होता। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ भैया। नारियल में जो है तेल निकलता है, ठीक है, ये मत कहना कि सर उसमें तो जो है जो है वो बोलते हैं ना उसको क्या बोलते हैं, पल्प भी निकलता है। पल्प वल्प से मतलब नहीं है, नारियल में तेल निकलता है तो फल को जब पीसेंगे आप तो क्या निकलेगा, जूस निकलेगा। ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, तीसरे के साथ जाएंगे भैया, शेयर करो जल्दी से, तीसरे के साथ जाएंगे, जूस निकलता है, जूस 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 पिया है, आम का जूस आपने पिया होगा, है। जल्दी से देखो आगे क्वेश्चन आपके सामने आ गया भैया, सुंदर सा, देखिए जल्दी से, क्वेश्चन बहुत है इसलिए तेजी से चलना पड़ता है ना। चलो आगे देखो, गुरुत्व जो होता है वो कर्ष, कर्ष होता है, कर्ष, तो चुंबक तो किससे संबंधित है बताओ, बताओ। गुरुत्व जो होता है कर्ष, कर्ष यानी खींचता है, अपनी ओर को खींचता है, ठीक है। आगे आपसे कह रहा है, और आ, आगे आपसे ग्रेविटी यानी पुल, पुल माने दबाना, किसी चीज को खींचता है इस तरीके से, ठीक है, पुल। इसी प्रकार से आपसे बोल रहा है कि जो चुंबकत्व होता है वो क्या होता है, पृथ्वी होता है, स्वर्ण होता है, भार होता है, आकर्षक होता है, अट्रैक्ट होता है। बोलो जल्दी, कौन बताएगा, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से भैया, जल्दी से बोलो जल्दी से। सिलाथिया जल्दी बताइए भैया, गायत्री निधि वेरी गुड, प्रिया सोनकर, अंकित कुमार, दिलशाद मिर्जा बहुत बढ़िया, नीतू कुमारी जल्दी से आंसर बताइएगा। एंटरटेनमेंट कंपनी राहुल कुमार बहुत बढ़िया, गौतम बहुत बढ़िया, हरिकिशन, राज अग्रवाल, राहुल, निखिल जाट, नंदू, जूस से, जूस से, हाँ बिल्कुल ठीक करें, जूस से, जूस से। चलो अगला क्वेश्चन भैया, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर तीसरा, आकर्षण। क्या है? आकर्षण, अट्रैक्ट, अट्रैक्ट। चुंबक जो होता है वो अट्रैक्ट करता है, अपनी तरफ खींचता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भैया, सुंदर सा अगला क्वेश्चन देखिए, देर ना करते हुए देखिए क्या कह रहा है आपसे। आगे बोलिए भैया, आगे बोलिए, जल्दी से, जल्दी से बोलिए। थोड़ा सा मैं इसको इधर करके थोड़ा सा इसको यहां तक कर देता हूं, ये थोड़ा कट जाता है साइड में, अब नहीं कटेगा, अब नहीं कटेगा। बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से भैया, जल्दी से बोलो। आपसे बोल रहा है कि घुटना कलाई, घुटना कलाई से संबंधित है, घुटना कलाई से संबंधित है, तो कोहनी किससे संबंधित है? यानी देखो ये इस तरह घुटना कलाई से नहीं है, पहले एक रिक्त स्थान दे रखा है, एक प्रश्नवाचक चिन्ह दे रखा है, उस चिन्ह से संबंधित है घुटना, तो आगे कह रहे हैं कलाई कोहनी से संबंधित है। आप देखो ये कलाई होती है, कलाई के ऊपर क्या होता है? कोहनी। उसी प्रकार से अगर मैं बात करूं घुटना, घुटना के नीचे क्या होता है भैया? टखना होता है, उंगलियां होती है, हाथ होता है, पैर होता है। बोलो जल्दी क्या होता है, जल्दी कौन बताएगा इसका राइट आंसर 53 का, बताओ जल्दी से। इसका राइट आंसर हो जाएगा भैया पैर, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर एक जो दे रहे हैं गलत है बिल्कुल। ऑप्शन नंबर देखो रामानंद सरोज ने आंसर सही दिया है, वेरी गुड। शिव कुमार ने, राहुल जाट बिल्कुल सही आंसर दिया है आपने, और और बहुत बढ़िया शैलेश ने भी, ललित ने भी आंसर दिया है, ऋषु ने भी, संजय ने भी, राहुल ने भी, किरण ने भी, निखिल क्या कह रहे हैं, सपोर्ट करो प्लीज, इससे कई एयरफोर्स एक्स वाई स्टूडेंट को भी हेल्प मिलेगी। कोरोना आया है तब से ये प्रॉब्लम हुई है भैया, कोरोना से कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, आप चिंता मत करो, जो भी प्रॉब्लम हुई है सब Competition Guru पे आके दूर हो जाएगी। जल्दी शेयर करो एक बार, जल्दी शेयर करो, शेयर करो जल्दी।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, फेस में एक्सप्रेशन होते हैं, मुख में अभिव्यक्ति होते हैं, ठीक है। तो संगीत में किससे संबंधित, संगीत किससे संबंधित है? बोलो, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से बोलो। फेस में हम एक्सप्रेशन बनाते हैं, रोने का, हंसने का, है ना, खिलखिलाने का, दुनिया का कोई भी एक्सप्रेशन बना सकते हैं मुंह से। उसी प्रकार से आप संगीत से क्या बना, क्या होता है, संगीत से क्या मिलता है? धुन मिलती है ना, कर्ण मिलता है ना, यंत्र ना, क्या मिलता है? साउंड, ध्वनि। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला। तो चौवन का एक नंबर राइट आंसर है पहला, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, एक बार सभी लोग छह सौ पार करके दिखाइए मुझे एक बार जल्दी से आप प्लीज। सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सभी एक बार पांच सौ के पांच सौ लोग हैं, सबसे पहले तो एक बार लाइक करो और सभी एक बार शेयर करो, शेयर करो जल्दी से तुरंत। मैं मुझे छह सौ पार चाहिए यार, एक बार जल्दी से, एक बार मेरा कहना मान लो। आपने सुरजीत का मान लिया, आप सभी का मान लिया कहना, लेकिन एक बार मेरा कहना मान लो, छह सौ पार कर दो जल्दी से। चार सौ नब्बे कम करने के लिए बोला यार, कैसे आदमी हो आप हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखिए भैया, यहां पर आपका आंसर देखिए जल्दी से, क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि दिवस रात्रि, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से। कह रहा है आपसे कि दिवस रात्रि से संबंध रखता है, डे नाइट से संबंध रखता है, डे का मतलब नाइट है, यानी दिन का मतलब रात्रि है। उसी प्रकार से आपसे कह रहा है डस्क, यानी यह है गोधूलिवेला। गोधूलिवेला क्या होता है? गोधूलिवेला वो समय होता है जब सूर्यास्त हो रहा होता है, लेकिन पूरी तरीके से सूर्यास्त नहीं हुआ होता है, तो उस समय को बोलता है, वो बोला जाता है गोधूलिवेला, ठीक है, गोधूलिवेला यानी मतलब जिस समय आप देखेंगे पुराने समय में जो गाय चराने जाते थे लोग, तो उस गाय को चरा करके जब वापस का समय होता था घर लौटने का, उस समय को कहा जाता था ये, ठीक है, डस्क। उसी प्रकार से इसका जो है मतलब किससे होगा? उषा काल से, डाउन से, यानी ऑप्शन नंबर फोर है। उषा काल वो समय होता है जब सूर्य एकदम निकलने को तैयार रहता है, निकलना नहीं होता है, जिसको सुबह बोल देते हैं डायरेक्ट, उस प्रकार से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ये है। एक बार सभी लोग शेयर करो जल्दी से, इसका right answer option number D है। बिल्कुल ठीक आंसर दे रहे हैं आप लोग, आपका नाम मैं लूंगा एक सेकंड, अगला क्वेश्चन लगा दूं तब जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए, जल्दी से जल्दी से। देखो मैं आप लोगों के नाम पढ़ देता हूं, कौन कौन आंसर दे रहे हैं। सर जबरदस्ती शेयर क्यों करवा रहे हैं? भैया जबरदस्ती नहीं है, ये प्यार है यार। जबरदस्ती होता तो आप यहां आते क्या? ये तो प्यार है भैया, ये तो रिक्वेस्ट है आपसे, हम्बल रिक्वेस्ट है शेयर करने के लिए। ये तो अगर आपने देख लिया ना मेरा जो है जबरदस्ती वाला मामला, तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, देख नहीं पाओगे, सहन नहीं कर पाओगे यहाँ, ठीक है। जल्दी से बताओ। Supriya Jayant very good, Gunjan Gupta very good, Manoj Jatav बहुत बढ़िया, शेयर करो एक बार सभी लोग। पूजा तिवारी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप मानते कहां हो? अगर आपसे बिना कहे मैं कहूं कि शेयर मत करो भैया तो सौ पे अटके रहोगे, कोई शेयर ही नहीं करेगा। अभी कम से कम इतने लोग तो देख रहे हैं यहाँ पे, जल्दी से एक बार बताओ जल्दी से। ये कह रहा है कि ताला चाबी से संबंधित है, अपराध किससे संबंधित है? अपराध बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से भाई। अगर आप ताले को चाबी से खोलते हैं तो अपराध को किससे खोलेंगे? अपराध को किससे खोलेंगे? अपराधी से, रहस्य से, या दोष सिद्धि से, या फिर जांच से, इन्वेस्टिगेशन से? बोलो जल्दी से, इसका राइट आंसर क्या है? छप्पन का राइट आंसर बताओ, कौन बताएगा? जल्दी से बोलिए, मैं आप लोगों के आंसर देख रहा हूं, आप लोग जल्दी से बताएंगे। जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। अमित चौहान, जयेश वेरी गुड, बहुत बढ़िया। रितेंद्र वेरी गुड भाई, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं आप लोग। तो इसका राइट क्या है? मधु वेरी गुड, इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला। अगर आप ताले को चाबी से खोलते हैं तो अपराध जो होते हैं उसको जांच से खोला जाता है, इन्वेस्टिगेशन से खोला जाता है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में देखिएगा, कह रहा है, क्या कह रहा है देखिए, पढ़िए इसको ध्यान से। कह रहा है बुक लाइब्रेरी में होता है तो एनिमल कहाँ होते हैं? बुक जो है, पुस्तक जो है वो पुस्तकालय में होते हैं, चिड़िया कहाँ होती है? चिड़ियाघर में, ये शिकारी में, ये जंगली में, या पालतू? तो इसका राइट आंसर क्या है जल्दी बताओ, कौन बताएगा जल्दी? मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ रहा हूं, आप जल्दी से बताइएगा। Shivam, Yogesh, Anand Kumar Tripathi, very good. Mohit एक बार शेयर कर दो भैया, शेयर करो एक बार जल्दी से, जल्दी शेयर करो, एक बार शेयर करो, जल्दी शेयर करो, जल्दी शेयर करो। शाहेब जल्दी शेयर करो भैया, विवेक कुमार जल्दी शेयर करो, पूजा बहुत बढ़िया, 500 से आप 660 पे आ गए, बिल्कुल मजा नहीं आ रहा। शेयर करो एक बार जल्दी से, ठोको शेयर जल्दी जल्दी स्पीड के साथ ठोको, जल्दी ठोको जल्दी। पुस्तक पुस्तकालय में होता है, चिड़िया चिड़ियाघर में होती है भैया, इसका राइट आंसर ध्यान रखना, जू, जू चिड़ियाघर में होती है चिड़िया। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4 सही है। क्वेश्चन नंबर 57 का राइट आंसर क्या है? 4। ठीक है, जल्दी से अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने लगाया जाए। कंप्यूटर जी अगला क्वेश्चन जल्दी से लाइए, फटाफट से लाइए, जल्दी से लाइए, जल्दी। देखिए भाई, स्वास्थ्य का मतलब बीमारी है, तो आनंद का मतलब क्या है भैया? स्वास्थ्य का मतलब बीमारी है, जो हेल्थ है उसका मतलब है सिकनेस, तो इसका मतलब बताइए हैप्पीनेस का मतलब क्या है? ये विलोम शब्द है। स्वास्थ्य आदमी एकदम स्वस्थ कह सकते हैं, स्वास्थ्य स्वस्थ होगा तो यानी बीमारियां होंगी, अपोजिट विलोम है। भैया आप बताएं आनंद का विलोम क्या होता है? आनंद का विलोम क्या होता है? आनंद का विलोम क्या होता है बताओ। इतना तो मैं आप लोगों की सेवा कर ही रहा हूं, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बोलिए, जल्दी से जल्दी। इच्छा मिश्रा जल्दी से बोलिए आंसर। 58 का राइट आंसर क्या है? तो भैया इसका राइट आंसर हो जाएगा दुख। आनंद का जो अपोजिट है वो दुख होता है, है ना, तो इसका राइट आंसर दुख है। दुख क्या है? दुख है। जल्दी से शेयर करो एक बार, जल्दी से बोलो, राइट आंसर समझ में आ गया? प्रिया सोनकर बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया आंसर किया है आप लोगों ने। अगला क्वेश्चन भैया, अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया है, जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। हमारा नाम ले लेने, लेने से क्या दुश्मनी है? ये कह रहे हैं देवेश कुमार, भैया देवेश तुम्हारा ही नाम जप लेंगे कल से, चिंता मत करो, एक माला ले आएंगे और उसमें आपका नाम जप के डेली जपा करेंगे, चिंता मत करो। जल्दी से राइट आंसर दो आप लोग, जल्दी से 59 का राइट आंसर दो, जल्दी से 59 का राइट आंसर दो। आपसे कह रहा वायु से श्वास, तो रक्त किससे संबंधित है? बोलो, बताओ जल्दी से। सर्कुलेशन, रेड या थिक यानी गाढ़ा, या बहना, शेड, बताओ इसका राइट आंसर क्या है?
बोलो जल्दी से। यानी जो वायु है उससे श्वास मिलती है, वायु से श्वास मिलती है। रक्त, रक्त क्या होता है? रक्त सर्कुलेशन करता है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, रक्त जो है सर्कुलेशन करता है। एक बार शेयर ठोक दो जल्दी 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 लाइक करो एक बार जल्दी से। इसका राइट आंसर एक है, यानी सर्कुलेशन, परिसंच, आ, क्या है? परिसंचरण, इसका राइट आंसर है, ठीक है, सर्कुलेशन। जल्दी से, कम नहीं होना है, बढ़ना है आप लोगों को, ज्यादा ज्यादा संख्या में जुड़ना है, शेयर करना है। कल आपकी क्लास नया चैप्टर चल जाएगा, कोडिंग डिकोडिंग नया चैप्टर चल जाएगा, पढ़ के आना, यहां आने से पहले एक बार पढ़ लेना उस चैप्टर को, ठीक है। जल्दी एक बार शेयर करो जल्दी, अभी तो काफी क्वेश्चन है, अभी आपके 40 क्वेश्चन और रह गए इसके बाद, ठीक है, जल्दी से आंसर करिए। इसका है वायु श्वास, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या है? पहला, सर्कुलेशन, परिसंचरण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन लीजिए। कह रहा है आपसे, आपसे क्या कह रहा है? चूज द सिमिलर, मतलब एक समरूप आप युग्म को पूर्ण कीजिए। आपसे कह रहा है कि रक्ताल्पता रक्त से संबंधित है, तो अराजकता किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से। राज अग्रवाल वेरी गुड, बहुत बढ़िया। राहुल बहुत बढ़िया, very good very good. Arsha Khan बहुत बढ़िया। विवेक, इमरान अली सर मेरा नाम ले लो, इमरान अली नाम ले लिया भैया, नाम में क्या रखा है, ठीक है। Circulation Akash very good sir, एक बार क्या करें, डीआई करवा दीजिए, ये मास्टर चला ही जाएगी चिल, क्या करें भाई। अनुज गुजर, कुछ ना समझ में आया भैया मेरे तो। चलो इसका राइट आंसर बताओ, इसका राइट आंसर बताओ क्या है, इसका राइट आंसर बताओ 60 का क्या हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी है सरकार। यानी मेरी बात को समझना कि मेरी बात को समझना कि ये कहना क्या चाह रहा है कि अगर हम दोस्तों रक्त की कमी से जो रोग होता है उसको बोलते हैं रक्ताल्यता, ठीक है, रक्ताल्यता बोलते हैं जो रक्त की कमी से रोग होता है। और अगर आपको मालूम होगा कि सरकार अगर गिर जाती है किसी कारणवश, ठीक है, सरकार गिर जाती है तो क्या हो जाता है, अराजकता आ जाती है। अराजकता, अराजकता क्यों आती है? क्योंकि वहां जब कोई शासक ही नहीं होगा तो सारी विधियां, सारी सरकार, सारी की सारी जो कानून व्यवस्था है वो बेकार हो जाएगी, तो अराजकता आ जाती है। इसमें राइट आंसर अराजकता है। क्या है? सरकार। ऑप्शन नंबर दो गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट। एक बार शेयर करो सभी लोग। नाम ले लिया भैया, क्या नाम है आपका? विकास नाम ले लिया भाई, एक बार शेयर तो कर दो विकास, एक बार शेयर करो जल्दी से, जल्दी से शेयर करो भैया, जल्दी शेयर करो जल्दी। आपसे कह रहा है कि बूंद सागर से संबंधित है और नक्षत्र किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, नक्षत्र किससे संबंधित है? स्टार। यानी आपसे कह रहा है ड्रॉप ओशियन से संबंधित है तो स्टार किससे संबंधित है? स्टार। तो भाई एक बात का ध्यान रखना, अगर बूंद बूंद करके ही क्या बनता है, महासागर बनता है, उसी प्रकार से एक एक नक्षत्र से, एक एक स्टार से क्या बनता है? बोलो जल्दी से, राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन दे रहा है इसका राइट आंसर? बोलिए जल्दी से। Maya, Ravi Yadav very good, Surjeet, कम क्यों हो रहे हैं? आप गायब हो गए तो ये भी कम हो जाते हैं, क्या करें बेचारे। नमस्ते भाई, नमस्ते शुभम, नमस्ते भाई। इंटरटेनमेंट कंपनी मंजीत कुमार, जल्दी शेयर करो एक बार, सभी लोग, सभी लोग शेयर करो एक बार, जल्दी से जल्दी से जुड़ जाओ। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप लोगों के लिए हैं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन लगाए हैं मैंने, बहुत सुंदर सुंदर क्वेश्चन है भैया। नक्षत्र का राइट आंसर हो जाएगा आकाश। जिस प्रकार से बूंद बूंद से सागर बनता है, महासागर बनता है, उसी प्रकार से भैया नक्षत्र यानी स्टार से क्या बनता है? आकाश बनता है। इसका राइट आंसर आकाश हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन, इसका ही राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया 62, 62 का राइट आंसर बताइए जल्दी से, कौन बताएगा जल्दी? इंटरटेनमेंट कंपनी जल्दी बताओ। संडे को क्लास होगी? बिल्कुल होगी, संडे को क्लास होगी, क्यों नहीं होगी। आज की क्लास को ध्यान दो, शेयर करो एक बार जल्दी से, शेयर करो जल्दी, शेयर करो। आपसे कह रहा है कि भैया दर्जी वस्त्र से संबंधित है, दर्जी जो है वो वस्त्र से संबंधित है, कृषक किससे संबंधित है? कृषक। दर्जी जो है वो वस्त्रों का इलाज करता है, यानी वस्त्रों को सीलता है, वस्त्रों का निर्माण करता है। उसी प्रकार से कृषक किसका निर्माण करता है बोलो? फल का, फसल का, हल का, फावड़े का या भूमि का? बताओ। तो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप लोग, सभी आंसर सही दे रहे हो। शेयर करो एक बार यार, 400 प्लस करो एक बार, सभी शेयर करो, शेयर जल्दी शेयर करो यार, 400 पार, 400 पार, जल्दी शेयर कर दीजिए, जल्दी शेयर कर दीजिए। रवि, सिद्धार्थ जल्दी, लोकेश बहुत बढ़िया, शेयर करो जल्दी, शेयर करो, शेयर शेयर करो जल्दी से, स्पीड के साथ शेयर होना चाहिए मामला, जल्दी जल्दी शेयर करो जल्दी। नाम ले लो, रंजीत कुमार नाम ले लिया भैया, रंजीत नाम ले लिया भैया, रंजीत नाम में क्या रखा है मेरे भाई। इसका राइट आंसर दीजिए जल्दी से, जल्दी से राइट आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? इसका राइट आंसर हो जाएगा आ, फसल, क्रॉप, इसका राइट आंसर है क्रॉप, ठीक है। Option number A is the right answer, इसका ऑप्शन नंबर ए फसल, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए देखिए जल्दी से स्क्रीन पर आने वाला है, आने वाला है, जल्दी से देखिए, आ गया, जल्दी शेयर करो, आ गया आपके सामने अगला क्वेश्चन, जल्दी से देखिए। शुभम चौरसिया, मुकेश पटेल, रोशन, शिवम ठाकुर, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा जल्दी, सबसे पहले कौन देगा जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, जल्दी, मैं इंतजार कर रहा हूं कौन इसका आंसर देगा। संडे को क्लास होगी भैया? होगी संडे को क्लास मेरे भाई, कैसे हुई जल्दी बताओ। देखो आगे कह रहा है कि घसीट मारना का मतलब है लिखना, तो हकलाना का मतलब किससे है? हकलाना का मतलब किससे है? तो भैया ये जो होता है ना घसीट मारना, इसका मतलब होता है स्क्राइबल, किसी चीज से पेन से घसीट कर लिखते हैं ना, उसको बोलते हैं घसीट मारना या स्क्राइबल करना, ठीक है। आपसे करा है, आपसे करा है हकलाना, जो स्टैमर करते हैं लोग, हकलाते हैं, क्या हो रहा है इस तरीके से जो करते हैं, तो उसका मतलब किससे होता है? बोलने से मतलब होता है, किससे मतलब होता है जल्दी बताओ। बोलने से है ना, बिल्कुल ठीक कह रहे हो, स्पीक, बोलना, ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल राइट आंसर है। कौन कौन दे रहे हैं, कौन कौन आंसर दे रहे हैं? Goldy Kumari, Rohan, west of west, Rajendra, Pinky, Ankit, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप इतना फास्ट कमेंट्स कैसे देख लेते हैं भैया, ये तो टैलेंट दे दिया है भगवान ने अंदर से ही, पता नहीं कैसे। चलो भाई समझ में आ गया, बोलना बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 64 आ, आ गया आपके सामने, बहुत सुंदर। मेरा मैं, आगे आपसे हमारा और हमको, वह और उसका, उसका और वह, उनका और उन्हें। चलो इसका राइट आंसर बताओ 64 का कौन बताएगा? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत इजी है, बहुत इजी है, बहुत इजी, बहुत इजी है, बहुत इजी है, जल्दी बताइएगा। 64 का राइट आंसर कौन बताएगा, जल्दी बोलो, शेयर करो एक बार जल्दी से सभी लोग। मेरा का बहुवचन हमारा होता है, मेरा का बहुवचन होता है हमारा, ठीक है, मेरा का बहुवचन होता है हमारा। और मैं का क्या होता है? मैं का, मैं का बहुवचन होता है हमको, ठीक है, हमको, ठीक है। चलो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विकल्प एक सही होगा, ठीक है, विकल्प एक। चलो हमारा और हमको, ठीक है, मैं और मेरा, हमारा और हमको, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, बिल्कुल ठीक करें हैं, बिल्कुल ठीक करें हैं। एक बार शेयर करो जल्दी से, जल्दी से एक बार शेयर करो। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया। बिल्ली फैलेन तो घोड़े किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से, बोलो। बिल्ली फैलेन से संबंधित है तो घोड़े किससे संबंधित है? घोड़े, घोड़े, जल्दी बताइए भैया, घोड़े किससे संबंधित है? आपसे बोल रहा है कि बिल्ली फैलेन से संबंधित है, घोड़े किससे संबंधित है? घोड़े। एक बार कम क्यों हो रहे हो, मजा नहीं आ रहा आप लोगों को? बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है ना, दिक्कत क्या आ रही है बताओ जल्दी से, दिक्कत बताओ, आपका इलाज मैं करता हूं अभी एक मिनट में। जल्दी बताओ इसका राइट आंसर 65 का, जल्दी बोलो। जिस प्रकार से फैलेन प्रजाति का एक सदस्य जो होता है वो बिल्ली होता है, उसी प्रकार से एक्विन प्रजाति का एक सदस्य क्या होता है, जल्दी बताइएगा। ये प्रजातियां हैं, फैलेन एक प्रजाति है जिसका बिल्ली होती है, एक बिल्ली होती है, बिल्ली की एक प्रजाति होती है फैलेन। घोड़े की एक प्रजाति होती है जिसको क्या कहा जाता है, जिस, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको क्या कहा जाता है, बोलो जल्दी से, कौन बताएगा क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, जल्दी बताइएगा। 64 का राइट आंसर क्या है, जल्दी बताइएगा। 65 का क्या है? एक्विन राइट आंसर है इसका, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से, इसका राइट आंसर दीजिए जल्दी से, जल्दी एक बार शेयर करिए, जल्दी जल्दी एक बार शेयर करिए। आपसे कह रहा है ब्रश पेंट शॉवल किससे संबंधित होगा? शॉवल। कुंजी पेंट से संबंधित है, कुंजी यानी ब्रश जो होता है वो पेंट से संबंधित है, तो बेलचा किससे संबंधित है? बेलचा। तेल से नहीं भैया, पानी से नहीं, ईंट से नहीं, कोयला से। जल्दी बोलिए, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी से जल्दी से शेयर करो एक बार सभी लोग, सभी लोग एक बार शेयर करो, सभी लोग एक बार शेयर करो जल्दी से और बताइए इसका राइट आंसर। ब्रश जो है पेंट से संबंध है, तो कुंजी का पेंट से संबंधित, बेलचा का किससे संबंधित है? बेलचा कोयल से, कोयला से, कोयला निकालने में काम आता है बेलचे का, ठीक है, तो कोयला भरने में काम आता है बेलचा, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, वेरी गुड, ऑप्शन सी इसका, इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से देखिए, जल्दी से क्या करें। Raju Patil, Amar Singh very good, Ajay Kumar, Ravi Gupta very good, Neha Mishra, Ankita Mishra, Razi Ahmad very good, Arjun Kumar, Prashant Kumar, Pooja very good, Akash Alok, Ankita Mishra very good. बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं आप लोग, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं।
देखिए मित्रों, इसका जो राइट आंसर है, तापमापी का तापक्रम होता है, वायुदाब मापी का क्या होता है? बोलो, वायुदाब द्वारा क्या मापा जाता है? बोलिए जल्दी से, कौन बताएगा इसका राइट आंसर? बोलिए जल्दी से, जल्दी से बोलिए, कौन बताएगा इसका राइट आंसर? बोलिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर है आपका 67, इसका राइट आंसर क्या है? जिस प्रकार से तापमापी में तापक्रम मापा जाता है उसी प्रकार से वायुदाबी, वायुदाबी में वायुदाब मापी में भी दाब मापी जाती है, ठीक है, दाब। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर 4, प्रेशर, इसका राइट आंसर है प्रेशर, ठीक है, प्रेशर। जल्दी से एक बार लाइक करो, जल्दी से लाइक करो। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए। निर्माण करना, नष्ट करना, निर्माण करना, नष्ट करना, और क्या कह रहा है? संघनित करना, इसका मतलब क्या होगा? 68 का राइट आंसर क्या है? बोलो, 68 का राइट आंसर क्या है? 68 का राइट आंसर क्या है? बोलो, बोलिए। देखो आपसे कह रहा है कि क्रिएट करना यानी कि डिस्ट्रॉय करना, किसी चीज को बनाना और तोड़ देना, यानी एक दूसरे का अपोजिट है। आगे कह रहा है आपसे संगठित करना, इसका क्या होगा? तो इसका होगा मतलब इसको खत्म करना, मतलब कम करना, संगठित करना मतलब कम करना, इसका विलोम क्या होगा? प्रसार करना, एक्सटेंड, एक्सपेंड करना, एक्सपेंड करना, प्रसार करना। तो ऑप्शन नंबर इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्या है? ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दूसरा बिल्कुल राइट आंसर है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि मैंने बहुत छांट करके सारी बुक देख करके इनको टाइप करके क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। अगर आप इन 100 क्वेश्चंस को दिल से कर लेते हैं, दिमाग से कर लेते हैं, सोच समझ के कर लेते हैं, तो मैं कहता हूं कि इस चैप्टर को यहां से आपको कहीं से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, केवल यहीं से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। बाकी मैं पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करवाई दूंगा, एक बार सभी लोग शेयर कर दें, ज्यादा ज्यादा संख्या में जुड़ जाएं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए सामने ये है, चलचित्र जो होता है वो दर्श-, दर्शकगण देखते हैं उसको, तो गिरजाघर में कौन जाएगा? गिरजाघर में कौन जाएगा भाई? एक बार बताइए कि चलचित्र जो होता है सिनेमा, उसको ऑडियंस देखते हैं, तो चर्च में कौन जाएगा, गिरजाघर में कौन जाएगा? बताओ जल्दी से बताइएगा कौन जाएगा। एक बार सभी लोग शेयर कर देंगे तो मजा आ जाएगा भाई, एक बार सभी लोग शेयर कर दें, 400 प्लस कर दें, ठीक है। Raj Agarwal very good, Manoj Jatav, Akash Singh very good, Aryan expand ठीक कहा आपने, आंसर तो सही दिया है। और उसके बाद आंसर दे रहे हैं यहाँ पे भैया राजी अहमद, सुरजीत सर भी बहुत मेहनत कर, बिल्कुल सर तो मेहनत करते ही हैं, आप लोग भी बहुत मेहनत कर रहे हैं, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उनका दिल से धन्यवाद है, दिल की गहराइयों से बहुत बहुत उन लोगों को आशीर्वाद है, ठीक है। रवि कुमार, राजेश यादव वेरी गुड भाई, चलिए बहुत बढ़िया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भैया ऑप्शन नंबर डी। जो भी आंसर ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं वो ठीक है। प्रार्थना बिल्कुल भी सही नहीं है गिरजाघर में, यानी देखो आप दर्शक, आप मेरी बात को समझो, इस क्वेश्चन का मतलब समझो, प्रार्थना नहीं है भैया, प्रार्थना आप कह रहे हो कि गिरजाघर में प्रार्थना की जाती है, वो बात वहां तक ठीक है, लेकिन चलचित्र जो होते हैं ना ऑडियंस, ऑडियंस तो देखते हैं उसको, दर्शक जो होते हैं वो मूवी देखते हैं। तो चर्च में कौन जाता है, चर्च में कौन जाता है, ये भक्त मंडली जाती है चर्च में, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में देखिए जल्दी से क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िएगा। आपसे कह रहा है क्रिया प्रतिक्रिया, क्रिया प्रतिक्रिया, एक्शन रिएक्शन, एक्शन रिएक्शन, अब कौन सा मिलान इससे कर रहा है? सत्तर नंबर का क्वेश्चन है, सत्तर नंबर का क्वेश्चन है। जिस प्रकार से क्रिया का विपरीतार्थक शब्द होता है प्रक्रिया और प्रतिक्रिया, उसी प्रकार से आप बताइएगा, आप बताइएगा मुझे जल्दी से कि किसका जो है विपरीतार्थक यानी कि अपोजिट होता है। अपोजिट बताइए आप लोग, सभी लोग शेयर करो एक बार, जल्दी से जल्दी से शेयर कर दो, देर मत करो, जल्दी से मामला खराब हो जाएगा नहीं तो। जल्दी शेयर करो एक बार, जल्दी शेयर करो। तीस क्वेश्चन बचे हैं, मुश्किल से पंद्रह मिनट में खत्म कर दूंगा। जल्दी से बताइए, जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए, जल्दी से जल्दी से शेयर करके। तो इसका राइट आंसर है भैया ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं। कौन कौन दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी? राजेंद्र दे रहे हैं, सूरज दे रहे हैं, गोलू ठाकुर दे रहे हैं, प्रदीप दे रहे हैं, बलवंत दे रहे हैं, धीरू भाई दे रहे हैं, धीरू भाई वेरी गुड, नेहा बहुत सुंदर बहुत सुंदर, Alka Gayatri, Preeti Gupta very good very good. अगला क्वेश्चन लीजिए भाई, अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि मांस शाकाहारी मद क्या होगा? मांस शाकाहारी मद क्या होगा? मद यानी होता है भैया जो शराब होती है ना, उसको भी बोल देते हैं मद, ठीक है। चलो आगे बताइए, यानी जो मांस होगा वो शाकाहारी से संबंधित है, क्यों? शाकाहारी व्यक्ति मांस नहीं खाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से मद को कौन नहीं पिएगा? पागल ना, बिल्कुल भी नहीं। अंतमूर्खी ना, मादक ना, एल्कोहलिक तो शराब पिएगा भैया। जैसे मांसाहारी मांस का सिस्टम होता उसी प्रकार से मग का होता मादक, लेकिन क्योंकि यहाँ पे मांस का शाकाहारी दिया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मद का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, मद त्यागी, जिसने शराब को छोड़ दिया हो, जिसने शराब को छोड़ दिया हो। भैया गलत कह रहे हो आंसर आप, आप लोग आंसर दीजिए दो, दो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। विनय ने सही आंसर दिया है, जानवी ने आंसर गलत दे दिया है, विकास मिश्रा ने सही आंसर दिया है, और उसके बाद धीरू भाई ने आंसर सही दिया है, धीरू भाई बहुत बढ़िया, और उसके बाद सुनील ने भी आंसर सही दिया है। एक बार अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं लगा रहा हूं, बात तो समझ में आ गई होगी आप लोगों के। आगे है आपसे कह रहा है अश्वशाला घोड़ा से संबंधित है, सुअरवाड़ा किससे संबंधित है? लो इसमें भी कुछ क्वेश्चन में है क्या? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, एक बार कमेंट कर दो, मैं क्वेश्चन अगला लगा रहा हूं क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको तो सभी कर देंगे। अश्वशाला घोड़ा से संबंधित है, सुअरवाड़ा सुअर से संबंधित है, पिग से संबंधित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीसरा है। अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला क्वेश्चन, उपग्रह कक्षा में चलता है, उपग्रह कक्षा से संबंधित है, तो प्रक्षेप प्रक्षेप प्रक्षेपणार्थ किसके संबंधित है? प्रोजेक्टर, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, बोलिए जल्दी से। रात किशोर सर जी बताओ हम क्या करें हैं, क्या बताएं भैया, क्या बताएं भैया, बोलिए, शेयर करो एक बार सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 73 का राइट आंसर कौन बताएगा जल्दी से? सबसे पहले कौन बताएगा, मैं उन लोगों के नाम लूंगा जल्दी से। 73 का राइट आंसर बताइएगा जल्दी से, जल्दी से बताइएगा जल्दी से। 73 का राइट आंसर मुझे बताइए जल्दी से, कौन बताएगा? जिस प्रकार से उपग्रह अपनी कक्षा में गमन करता है, जिस प्रकार से उपग्रह अपनी कक्षा में गमन करता है, उसी प्रकार से प्रोजेक्टर जो है वो किसमें गमन करता है? ट्रेजेक्टरी में, ठीक है, पृथक में। तो इसका राइट आंसर क्या है? प्रपथ, प्रपथ, ऑप्शन नंबर ट्रेजेक्टरी, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। कौन कौन आंसर सही दे रहे हैं इसमें जो है आप लोग, राजेंद्र ने सही आंसर, राजेंद्र राजेंद्र ने गलत आंसर दिया है, और पवन ने सही, पवन ने भी गलत आंसर दिया है। गोलू कुमार ने सही आंसर दिया, सूरज ने आंसर सही दिया है भैया, रजी अहमद ने सही आंसर दिया, Razi Ahmad very good, Krishna very good, बहुत बढ़िया, प्रियंका बहुत बढ़िया, शिव, अंजलि। चलो अगला प्रश्न देखिए भाई, अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला देखो, नगर देश से संबंधित है, नगर देश से संबंधित है तो पृथ्वी किससे संबंधित? पृथ्वी, पृथ्वी भाई बताइए जल्दी से, नगर जो होता है देश का एक छोटा सा हिस्सा होता है, पृथ्वी पृथ्वी किसका छोटा हिस्सा है बताओ, किसका छोटा हिस्सा? विश्व का, महासागर का, ग्रह का, सौरमंडल का? जल्दी से बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से। उज्जवल बताइए, शाहिद आलम, रवि भाई बहुत बढ़िया रवि, ठीक है, मनोज जाटव जल्दी से बताइएगा, जाटव भाई जल्दी बताओ, अंकिता जल्दी बताओ जल्दी, कुलदीप गुप्ता, किरण कुमारी बहुत बढ़िया, आकाश वेरी गुड, आनंद, मुकेश, रितिका बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जील राठी वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर है भैया option number B, solar system, यानी देश का छोटा रूप होता है क्या? टाउन, नगर। इसी प्रकार से सौरमंडल, सोलर सिस्टम का छोटा रूप होता है अर्थ, पृथ्वी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं लगा रहा हूं, अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए लगा रहा हूं 75 नंबर। कह रहा है आपसे प्रथम अंतिम निष्ठा, यानी प्रथम का शब्द का जो अपोजिट है वो अंतिम है, निष्ठा शब्द का विलोम शब्द क्या है? निष्ठा शब्द का विलोम शब्द क्या है? बोलिए जल्दी से, 75 का राइट आंसर क्या है? बोलिए जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से बोलिए, निष्ठा का अपोजिट क्या है? जल्दी से कौन बताएगा? जल्दी से बोलिएगा। Bittu Kumar, Ritika very good, very good, Shailendra Parihar very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शिव सरवन महतो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सुरजीत बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, very good, very good, Raju बहुत बढ़िया, विक्की बहुत बढ़िया, बहुत बहुत सुंदर, एकदम मजा आ गया भाई। जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। तो भैया इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा चीट, विश्वासघात, ठीक है। ट्रस्ट का अपोजिट क्या होता है? विश्वासघात, और ट्रस्ट का मतलब ही होता है निष्ठा, ठीक है। यहां लिखा हुआ है फर्स्ट क्लास है, ट्रस्ट का क्या होगा? चीट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इंग्लिश में पढ़ लिया करो अगर हिंदी में कोई शब्द समझ ना आए तो, ठीक है। जैसे कि शत्रुता आपने आंसर दिया है, बिल्कुल गलत दिया है, ट्रस्ट का मतलब है चीट करना, ठीक। चलो बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी दूसरा वाला यार गलत दे रहे हो आप लोग। देखो इसका राइट आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया है, जल्दी से आप आंसर दीजिए। आपका नाम नेहा मिश्रा है, मैंने ले लिया, हिमांशु वेरी गुड, और प्रत्युष क्या नाम है ये, चलो पता नहीं ऊपर निकल गया क्या नाम है। देखिए दोषी दोषमुक्त होता है, आकर्षित आपसे कह रहा है गिल्टी जो है गिल्टी फ्री होता है। अट्रैक्टिव क्या होता है? अट्रैक्टिव किससे संबंधित होता है? बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलिए। 76 का राइट आंसर क्या होगा जल्दी बताओ, जल्दी बोलिएगा।
बोलिए जल्दी से इसका राइट आंसर क्या है, जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग। प्रीति नायक बिल्कुल, thank you very much, share करो। राजू पाटिल वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया, बिल्कुल भैया शेयर करो, शेयर करो, शेयर करो जल्दी से। सुरजीत शेयर करो, शेयर करो। Alka Nishad very good, Raj Agarwal very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठाकुर भाई बहुत बढ़िया, शिवानी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा है, विकर्षित करना। आकर्षित करना मतलब विकर्षित करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन मैं लगाने जा रहा हूं भैया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जल्दी से देखिए। आगे कह रहा है डंठल का मतलब घास से होता है, तने का मतलब किससे होगा? डंठल का मतलब घास से होता है, तने का मतलब किससे होगा? जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग, एक बार 400 प्लस करके दिखाओ मुझे अब की बार 400 प्लस करो जल्दी से। पंकज, राम, उज्जवल, रेखा, शमा वेरी गुड, बहुत बढ़िया। शर्मा, शर्मा वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। उज्जवल, राजू बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। एक बार शेयर करो यार जल्दी से, 400 प्लस करके दिखाओ जल्दी से मुझे। भाई ये कह रहा है डंठल का मतलब घास से है, तो तना का मतलब किससे है? वृक्ष से है। ऑप्शन नंबर बी सही है। ट्री, ट्री इसका राइट आंसर दूसरा वाला, ठीक है, सही आंसर दे रहे हैं। रंजीत ने सही आंसर दिया है, रजी अहमद ने भी सही आंसर दिया है, वेरी गुड रजी। अगला क्वेश्चन लीजिए भैया, अगला क्वेश्चन है कब कहां समय का क्या होगा? कब कहां, कब कहां, आप मुझे बताइएगा इसका राइट आंसर। थोड़ा सा धोखा खा जाओगे, थोड़ा सा धोखा खा जाओगे, जल्दी से बताओ 78 का। बिल्कुल आसान तरीके से समझाने का प्रयास करूंगा, बिल्कुल आसान तरीके से समझाने का प्रयास करूंगा, एक बार लाइक कर दो तो। देखो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लास्ट एग्जाम में आया हुआ भी है, बार बार आपने गलत भी किया है। कई स्टूडेंट आए थे मेरे पास पूछने के लिए सर इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, और वो कोई दिन लगा करके आया था, कोई जो धन लगा करके आया था, कोई देखना लगा करके आया था, सही आंसर किसी ने लगाया। उम्मीद करता हूं कि यहां पर तो आप सभी लोग सही आंसर लगाएंगे। प्रीति शेयर करो, very good, very good. Janvi tree, चलो इसका राइट आंसर दो, कौन बताएगा मैं देखता हूं। 78 का सी दे रहे हैं, सी देखना, लुक आंसर दे रहे हैं, वेस्ट ऑफ वेस्ट दे रहे हैं, दो दो आंसर दे रहे हैं दिन, ठीक है। देखो देख लिया मैंने यहीं पे, आप लोग आंसर दे रहे हैं, गोलू चार आंसर दे रहे हैं, गोलू गोलू स्थान आंसर दे रहे हैं, जानवी आंसर दे रही है सी। चलो जल्दी से देखो, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से देखो, दिन आंसर दे रहे हैं भैया विक्की, देखो मोहित ने चार आंसर दिया है, जो कि सभी लोग गलत आंसर दे रहे हैं। देखिए मेरी बात को समझिए, यहां पर when where और टाइम, यानी कब, कब जो होता है ना, कब, कब हुआ, ये कम कब हुआ, कब का मतलब है समय, ठीक है। अब मतलब है कहां, कहां हुआ, कहां का मतलब होता है स्थान, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्लेस, ऑप्शन नंबर 4 है। कब का मतलब समय, कहां का मतलब क्या है, स्थान, ठीक है। तो इसका मतलब है कब, कहां और समय स्थान, ठीक है जी। बात समझ में आ गई होगी आई होप आप लोगों के। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, सुंदर सा, सुंदर सा क्वेश्चन आप लोगों के लिए अगला देखिए भैया, जल्दी से पढ़िए इसको क्या कह रहा है, जल्दी से देखिए, जल्दी से क्या कह रहा है, जल्दी से देखिए, जल्दी से, जल्दी से देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन आप लोगों से, जल्दी देर ना करते हुए प्रश्न को पढ़ लें, जल्दी बता दें मुझे। आकाश सिंह, रंजीत वेरी गुड, आपसे बोल रहा है भैया भाग संपूर्ण चाप क्या होगा, चाप, चाप, ठीक है, चाप भाग जो होता है ना, छोटा भाग होता है, उसको संपूर्ण कर दिया जाता है फिर, ठीक है, पार्ट होल पूरा। आर्क को क्या कहा जाएगा? चाप को, तो चाप को क्या कहा जाएगा? वृत्त कहा जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बिल्कुल ठीक है, वृत्त, ऑप्शन नंबर सी के साथ चलेंगे 79 पे, ठीक है, तीसरे के साथ चलेंगे वृत्त। अगला क्वेश्चन मैं लगाने जा रहा हूं, अगला क्वेश्चन देखिए भाई, 80 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 80 नंबर, 80 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 80 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? कह रहा है कि अंधा चालुक्ष होता है। अंधे का मतलब होता है जिसकी आंख नहीं होती, चालुक्ष का मतलब होता है जिसकी आंखें बड़ी मोटी मोटी होती हैं, ठीक है। बहरे का मतलब क्या होगा? बहरा होता है जिसके कान ही खराब होते हैं, ठीक है, कान ही खराब होते हैं जिसके। और भैया बहरे का अपोजिट क्या होगा? जिस प्रकार से अंधे का अपोजिट है चालुष, चालुष मतलब होता है, चाक्षुष मतलब होता है जिसकी आंखें होती है, बहुत देख सकता है अच्छे तरीके से। उसी प्रकार बहरे का अपोजिट क्या होगा? जिसके बड़े बड़े कान होंगे, दीवारों के जैसे कान होते हैं ना, ऐसे कान होंगे उस व्यक्ति के। कौन होगा वो बताओ? क्या वो सुनवाई होगा? नहीं होगा। श्रवण होगा? नहीं होगा। लिसनर नहीं होगा। आगे कर्णिक होगा? बिल्कुल ये बात ठीक है। ऑप्शन नंबर तीसरे के साथ चलिए जल्दी से सभी लोग, सभी लोग ऑप्शन नंबर 3 के साथ चलिए। जानवी वेरी गुड, और अनुभव वेरी गुड, चिंटू बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शिवानी ठाकुर वेरी गुड, बहुत सुंदर, मोहित रावत, जूही सिंह वेरी गुड, बहुत सुंदर, very good very good. Share करो जल्दी से एक बार सभी लोग। आगे आ जाइए भैया, एक स्वरता अनेक रूपता, आगे अपरिष्कृत, अपरिष्कृत, इसका राइट आंसर आगे क्या होगा? बोलो जल्दी से, 81 का राइट आंसर बताओ जल्दी से। जिस प्रकार से एक स्वरता का विलोम अनेक रूपता होता है, उसी प्रकार से आप बताइए अपरिष्कृत का अपोजिट क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। 81 का राइट आंसर दीजिए, जल्दी से दीजिए, जल्दी से दीजिए, जल्दी से। मेरा भी नाम आपका पल्लवी वैश, आपका नाम ले लिया, पल्लवी ले लिया आपका नाम। शुभम वेरी गुड, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आगे पिंकी, मेरा नाम लो, पिंकी आपका नाम ले लिया, पिंकी कुमारी। रजत वेरी गुड, बहुत बढ़िया। शेयर करो एक बार सभी लोग, शेयर करो भैया, शेयर करो, शेयर करो, शेयर करो जल्दी से एक बार आप लोग बताइए मुझे। आप लोग इसका आंसर दे रहे हैं 4, बिल्कुल सही दे रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं भैया। ये विलोम शब्द जो होगा ना, अपरिकृष्ट का जो, जो है, अपरिकृत का जो विलोम शब्द होगा वो होगा परिष्करण, परिष्करण, इसका ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगला क्वेश्चन देखिए, आगे देखिए। लुगदी कागज से संबंधित है, पल्प जो है पेपर से संबंधित है, हम्प सन किससे संबंधित, सन, ठीक है, जल्दी बताइएगा। रस्सी से ना, सूत से ना, तांगा से ना, टोकरियां से ना, आप बताइएगा। मैंने तो सब में नाना कर दिया, आप क्या करोगे जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कौन सा सही है आपकी नजरों में। 82 का राइट आंसर बताओ जल्दी से, बोलो जल्दी से, सन से क्या बनाया जाता है भाई? लुंगदी से कागज बनाया जाता है, जो पल्प होता है उससे कागज बनाया जाता है, ठीक है। सन से क्या बनाया जाएगा? बोलो जल्दी से, जल्दी से। रोप, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं Shiv Pratap, very good very good, बहुत बढ़िया। तीसरा तो यार बिल्कुल भी गलत है, तांगा। अठहत्तर का तीन, अठहत्तर पे पड़े हो अभी, इसका राइट आंसर दो। रोप बिल्कुल ठीक दे रहे हो शिव, आप ठीक आंसर दे रहे हो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। भैया सूत नहीं है इसका राइट आंसर है रस्सी, कॉटन नहीं है, कॉटन नहीं है। सन से क्या बनाया जाता है? हेम्प से क्या बनाया जाता है? रस्सी बनाई जाती है, रोप बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर एक सही है इसका राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में आ गया, देखिए जल्दी से। चोट दर्द, चोट लगेगी तो दर्द होगा। आगे ऑप्शन आप, आप लोगों के सामने, श्रेणी योग्यता, गड़गड़ाहट, तड़ित, घूर्णन, मंथन करना, विषय वस्तु, श्रम करना। जल्दी से बताओ 83 का राइट आंसर क्या है। 83 का, जिस प्रकार से चोट लगने पर दर्द होता है उसी प्रकार से तड़ित या बिजली के चमकने से गड़गड़ाहट होती है, ठीक है, इसका राइट आंसर ये है, ठीक है। तड़ित मतलब होता है लाइटिंग, लाइटिंग, और थंडर मतलब होता है गड़गड़ाना। तो इसका राइट आंसर क्या है भैया? ऑप्शन नंबर दूसरा सही आंसर। बोलो आ गया समझ में आप लोगों के? जल्दी से एक बार शेयर कर दो अगर समझ आ गया तो आप लोगों के। मेरा नाम ले लो, आपका नाम भैया क्या है? बबीता। चलो आपका नाम ले लिया बबीता, आगे आ जाओ, आगे देखो अगला क्वेश्चन है आप लोगों की सेवा में, देखिए क्या कह रहा है। कह तो कुछ नहीं रहा और बहुत कुछ कह रहा है। पढ़ लो एक बार जल्दी से, शेयर करो एक बार जल्दी से, सभी लोग, सभी लोग शेयर करो यार, एकदम मतलब जोश नहीं आ रहा अंदर से, आप लोग शेयर ही नहीं कर रहे हो तो क्या करें फिर। बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, इसका राइट आंसर क्या कहेगा? माइक्रोफोन प्रबल यानी लाउड होता है, सूक्ष्मदर्शी क्या होता है? सूक्ष्मदर्शी, बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो, सूक्ष्मदर्शी किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से। 84 का राइट आंसर क्या है? बोलो। इसका राइट आंसर है option number D, option number D इसका राइट आंसर है, ठीक है। कैसे? जिस प्रकार माइक्रोफोन ध्वनिवर्धक अर्थात आवाज को प्रबल करता है, उसी प्रकार से सूक्ष्मदर्शी सूक्ष्मतम वस्तु को अवग्रहण करता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ये है, अवग्रहण करता है। ऑप्शन नंबर 4 के साथ हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये रहा। बोलो जल्दी से, बोलिए जल्दी से, जल्दी से बोलिए, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। कह रहा है आपसे कि कप लिप बर्ड, कप होठ से लगते हैं, कप जो है ओट यानी होठ लिप दे रखे हैं, ठीक है। पंक्षी किससे संबंधित होगा? पंक्षी, कप, कप का और होठों का क्या संबंध है भाई? जब आप चाय पिएंगे तो कप आपका कहां लगेगा? होठों पे लगेगा। पंक्षी, वन, झाड़ी, लकड़ी, घास। आप मुझे बताइए भैया, पंछी अपनी चोंच में क्या रखेंगे? क्या रखेंगे? घास, झाड़ी, वन या लकड़ी? 85 का राइट आंसर कौन बताएगा? जल्दी से बोलो, बोलो जल्दी से। पंछी जब अपना घर बनाते हैं तो चोंच में रख करके ले जाते हैं, क्या क्या ले जाते हैं? लकड़ी को ना, किसको? घास को लेकर के जाते हैं, छोटी छोटी लकड़ी घास वगैरह होती है ना उनको। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही है, ग्रास इसका राइट आंसर है, ग्रास। ठीक है, ठीक है। देखो क्या कह रहे हैं ये, क्या कह रहे हैं सर, मैं ठीक आंसर दे रहा हूं, आप नाम नहीं ले रहे हैं। रेखा अहलावत, ले लिया आपका नाम, क्या दिक्कत है? नाम लेने में हमें कोई दिक्कत नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन देखो जल्दी से, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है गाजर जड़ से संबंधित है, सेब किससे संबंधित है? गाजर जड़ से, गाजर एक जड़ होती है, सेब क्या होता है? सेब क्या होता है? सेब एक फल होता है। ऑप्शन नंबर दूसरा ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर दो के साथ चलेंगे। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से, जल्दी से अगला क्वेश्चन देखिए मित्रों। देखो कबूतर शांति का प्रतीक है, कबूतर शांति का प्रतीक है, तो आगे आपके सामने है, मैंने ये बता दिया शांति का प्रतीक है, ठीक है। बाकी आप खुद इसकी जो है सर्च कर लीजिए, क्या कहना चाह रहा है, कौन सा ऑप्शन सही है, पढ़ लीजिए ध्यान से। आपसे कह रहा है कि ताज सिर, ताज जो है सिर पर होता है, वो तो ठीक है। आगे सफेद झंडा, सफेद झंडा समर्पण का प्रतीक होता है, और लॉरेल विजय का, युद्ध स्वतंत्रता का। बोलो जल्दी से, कबूतर शांति का प्रतीक है, तो नेक्स्ट कौन सा ऑप्शन हम सही माने, आप मुझे बताएं जल्दी से। दूसरा, Jeetu, Alok very good, Priya Sonkar, Abhishek, Ravi very good, बहुत बढ़िया, Rekha very good, Abhishek answer देने में आप नहीं, नहीं ले रहे हैं। अभिषेक ठाकुर नाम ले लिया भैया, नाम ले लिया मेरे भाई। राहुल वेरी गुड, पवन बहुत सुंदर, रजी अहमद वेरी गुड, बहुत सुंदर, Priya very good very good very good, बहुत सुंदर बहुत सुंदर। शेयर करो एक बार सभी लोग, सभी लोग एक बार शेयर करो जल्दी से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दूसरा, व्हाइट फ्लैग और यानी सफेद झंडा जो है वो समर्पण का प्रतीक है, सरेंडर का प्रतीक है, ठीक है जी। सफेद झंडा सरेंडर का प्रतीक है, तो इसका आप राइट आंसर नोट कर लीजिए, गलती नहीं करनी आगे आने वाले समय में। जल्दी शेयर करो एक बार। अगला क्वेश्चन है भैया, अगला क्वेश्चन है, देखो मछली पक्षी, मछली पक्षी, मछली पक्षी, फिश एंड बर्ड। आगे आपको आंसर देना है, क्या होगा? पनडुब्बी, वायुयान, या फिर स्वामी, उकाब, राइफल टैंक, हाइड्रा, महासागर। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 88 है, आप लोग आंसर बताएंगे जल्दी से, क्या होगा इसका, जल्दी से बताओ। देखो मछली पानी में होती है, पंक्षी आकाश में होते हैं। उसी प्रकार से आप लोगों के सामने ऑप्शंस हैं, आप लोग जल्दी से आंसर बताएंगे। जयचंद, अलका, रजत, अंकिता, रजी अहमद, एंगल, एंजल। अच्छा एंजल है ये, एंजल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
Anand Kumar very good very good, share करो एक बार सभी लोग शेयर करो। राजू बहुत बढ़िया, अंकिता बहुत सुंदर, अंकिता मिश्रा, रोहन बहुत सुंदर, R Chaudhary very good, Vibha Devi बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी भाई मछली जो है पानी में होती है और पंछी आकाश में होता है। ऐसी अगर मैं बात करूं पनडुब्बी की, तो पनडुब्बी कहां होती है? पानी में, और वायुयान कहां होता है? आकाश में। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, 90 नंबर का क्वेश्चन देखिए। अगला 90 नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है भाई, जोरदार क्वेश्चन है, जोरदार क्वेश्चन है, जल्दी बताइएगा। सोनार स्वर्ण से संबंधित है, तो बढ़ई लकड़ी से संबंधित है, मोची जूता से संबंधित है, जौहरी आभूषण से संबंधित है, नाई शेव से संबंधित है। जल्दी बताओ, जल्दी बोलो। सारे के सारे ऑप्शन एक जैसे लग रहे होंगे, लेकिन एक सही है, वो कौन सा सही है जल्दी बताओ। 89 नंबर का आंसर बताओ जल्दी से, बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, बोलो जल्दी से। सोनार जो है स्वर्ण से संबंधित है, तो बढ़ई किससे संबंधित है? बढ़ई, बढ़ई, बढ़ई। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। शेयर करो एक बार। नाम ले लिया भैया, आपका नाम है उज्जवल, आपका नाम ले लिया। Roshan, Rohan very good, Rohan Srivastava very good, और पल्लवी ओके, कमलेश कुमार बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आप लोगों का नाम ले लिया। Priyanka Verma, Alka Nishad very good, sir मेरा नाम नहीं ले रहे हैं। विक्की बारी आपका नाम ले लिया, विक्की भाई, और देवेश वेरी गुड, दिख तो रहा है भैया, सही दिख रहा है यार, कैसी बात कर रहे हो। चलो आंसर दो जल्दी से। तो इसका right answer option number A है, बढ़ई लकड़ी से संबंधित है, बढ़ई लकड़ी से, कारपेंटर वुड से संबंधित है। जिस प्रकार से सुनार स्वर्ण से संबंधित है, बढ़ई लकड़ी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे भैया, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे। 90 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 90 नंबर का, 90 नंबर का क्वेश्चन देखिए जल्दी से। कह रहा है आपसे औषध विक्रेता औषधालय में रहता है, तो आगे का राइट आंसर देंगे आप लोग, आगे का राइट आंसर देंगे। 90 का सही आंसर क्या होगा 90 नंबर क्वेश्चन का, 90 नंबर क्वेश्चन का, जल्दी से बोलो, जल्दी से। औषध विक्रेता जो होता है वो औषधालय में होता है, तो आपसे पूछ रहा है भाई बताइए जल्दी से। रसोईया भोजनालय बिल्कुल गलत, बढ़ई लकड़ी गलत, चिकित्सक रोगी गलत। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाइब्रेरियन, या फिर हम कहेंगे पुस्तकालय अध्यक्ष, सूची पत्र, ठीक है, कैटलॉग इसको बोलते हैं, सूची पत्र। तो इसका राइट आंसर ठीक है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल इसी के साथ जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, रामानंद भाई आपका नाम ले लिया, कामिनी सर क्यों चलेंगे, क्या कह रहे हैं पता नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, 91 नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। कार गैराज से संबंधित है, कार जो है गैराज से संबंधित है, तो वायुयान किससे संबंधित है? वायुयान, बोलो जल्दी से, जल्दी से आप लोग बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग सभी आंसर सही देंगे। Ruchi very good, Arun Kumar very good, बहुत बढ़िया, तन्नू वेरी गुड, रितु बहुत सुंदर, शैलेंद्र बहुत बढ़िया, Priya very good, Satish very very good, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, ज्ञानवी, जीतू, मतलब आ, इसका जो राइट आंसर है, मेरा भी नाम लो भैया, पवनदीप सिन्हा आपका नाम ले लिया, जयचंद, अजय, आरती, वेरी गुड, एक बार सभी शेयर कर दो, Iksha Mishra, thank you very much, thank you. तो इसका राइट आंसर क्या है मित्रों? इसका राइट आंसर होगा, देखो जो कार होती है ना उसको गराज में रखा जाता है और वायुयान को हैंगर पे रखा जाता है, हैंगर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक है? सी के साथ चलेंगे, तीसरे के साथ चलेंगे। जल्दी एक बार शेयर करो, जल्दी शेयर करो एक बार, जल्दी से जल्दी शेयर करो, लास्ट चल रहा है बिल्कुल, सात आठ क्वेश्चन रह गए, एक बार 400 प्लस करके दिखाओ, जल्दी शेयर करो एक बार, लाइक भी करो शेयर भी करो। मैं एक बार देख तो लूं लाइक कितने कर रखे हैं आप लोगों ने, लाइक कितने कर रखे एक बार देख तो लूं, फिर तभी अगला क्वेश्चन चलाऊं मैं आप लोगों के लिए। जल्दी मैं देख तो लूं लाइक कितने कर रखे हैं, 674 लाइक है मात्र, 674 लाइक है। जल्दी लाइक करो, जल्दी लाइक करो, मैं कह रहा हूं 700 प्लस लाइक करो अभी तुरंत। इसका क्रूर दयालु, जो क्रूर व्यक्ति होते हैं ना, क्रूर, क्रूर, उसका अपोजिट होता है दयालु। नम्रता, नम्रता, नम्रता का अपोजिट क्या होगा? बोलिए जल्दी से। 92 का राइट आंसर क्या होगा? अनात्मशंसी, सरल, कमजोरी, ये तो सब नम्रता ही है, नम्रता। तो इसका राइट आंसर क्या है? एरोगेंस। ऑप्शन नंबर ए के साथ हम चलेंगे भैया, ए के साथ हम चलेंगे। कम क्यों हो रहे हैं? जल्दी शेयर करो एक बार सभी लोग। रवि कुमार शेयर करो, अबे शेयर करो जल्दी से, जल्दी शेयर करो, जल्दी, देर नहीं लगानी, जल्दी शेयर करो तुरंत। आंसर बता रहा हूं, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक है, ऑप्शन नंबर एक है दर्प, दर्प इसका राइट आंसर है, ठीक है। जल्दी अगला क्वेश्चन लगा रहा हूं, उससे पहले लाइक करो जल्दी से, सभी शेयर करो, ठोको शेयर जल्दी से। अगला क्वेश्चन लगा रहा हूं मैं आप लोगों के लिए, जल्दी ठोको शेयर, जल्दी से ठोको, जल्दी से ठोको शेयर, जल्दी जल्दी, देर नहीं लगानी है। कीट मक्खी से संबंधित, स्तनपायी किससे संबंधित है? बोलो जल्दी से। स्तनपायी कौन होता है भाई? कीट एक मक्खी है तो स्तनपायी कौन है? मानव है, मछली है, सांप है या पक्षी है? बोलो कौन है, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। इसका राइट आंसर 93 का कौन है इसका राइट आंसर? बोलो बोलो जल्दी से, शेयर करो एक बार, जल्दी जल्दी ठोको शेयर, जल्दी से, देर नहीं करते हुए जल्दी ठोको, जल्दी शेयर, जल्दी करो जल्दी। Ajay, Sandeep Shukla very good, Priyanka very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आनंद बहुत बढ़िया, आनंद कर दिया आपने, आनंद कर दिया। शेयर करो एक बार जल्दी से। कामिनी वेरी गुड, कर तो दिया like, okay Kamini thank you very much. 400 पार करो जल्दी से, मुझे 400 पार चाहिए भाई, 4-5 क्वेश्चन रह गए, जल्दी 400 पार कर दीजिए, देर न करते हुए। और 400 पार तब होंगे भैया जब आप एक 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 बार शेयर करेंगे, जल्दी से शेयर करो जल्दी से आप लोग। अगला क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर क्या है? कीट जो मक्खी संबंधित है, तो स्तनपायी कौन होता है? मनुष्य होता है स्तनपायी, ठीक है, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन ऑप्शन नंबर एक सही है, मैन, ठीक है, मानव। अगला क्वेश्चन देखिए, कैलेंडर तिथि से संबंधित है, कैलेंडर तिथि से संबंधित है, तो आप बताइए समय घंटा से ना, परिवहन बस से ना, कोष शब्द से, चलो शहर पिन कोड से ना। इसका राइट आंसर कौन बताएगा जल्दी बोलो। 350 हो गए, केवल 50 और चाहिए मेरे को, केवल 50 और चाहिए, बाकी नहीं चाहिए, कोई नहीं चाहिए एक भी फालतू। फिर जल्दी से शेयर करो, जल्दी से एक बार, जल्दी से 400 प्लस करो जल्दी से। भैया कैलेंडर डेट से संबंधित है, कैलेंडर जो है डेट से संबंधित है, यानी कैलेंडर में होती है तारीख तिथियां, उसी प्रकार से क्या समय में घंटा होता है? नहीं ना, गलत है भैया ना, सेकंड भी होते हैं, मिनट भी होते हैं, बहुत चीजें होती हैं। परिवहन में बस होती है, बस ही नहीं ट्रक, बस, रेल, सब कुछ होता है। कोश में शब्द होते हैं, बिल्कुल ये बात ठीक है, ये बात डिक्शनरी में वर्ड्स होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है, राइट आंसर है, बहुत सुंदर आंसर है, बहुत बढ़िया आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन भाई, अगला क्वेश्चन लीजिए, 95 नंबर का क्वेश्चन है। भारत आम, भारत आम न्यूजीलैंड, बताओ किससे संबंधित है? भारत का राष्ट्रीय जो फल है वो आम है, न्यूजीलैंड का जो रा, राष्ट्रीय फल नहीं कहेंगे इसको, पक्षी, कीवी एक पक्षी भी होता है, कीवी एक फल भी होता है, लेकिन न्यूजीलैंड में जो फेमस है वो पंक्षी है, जो वहां का पंक्षी है, ठीक है, वहां का फेमस पंक्षी है, वहां का राष्ट्रीय पंक्षी है। कौन है, कौन है जल्दी बताओ? सेब है ना, अंगूर है ना, केला है ना। कीवी एक फल भी होता है, ध्यान रखना, कीवी एक फल भी होता है और कीवी एक क्या होता है, कीवी एक पंक्षी भी होता है। अगर हम उस हिसाब से लगाएंगे, न्यूजीलैंड का जो पंक्षी है, न्यूजीलैंड का जो राष्ट्रीय पंक्षी है वो कीवी है और फल भी कीवी है, तो इसका राइट आंसर कीवी है। कीवी मतलब एक फल भी होता है, एक पंक्षी भी होता है, दोनों में किसी चीज में भी आ सकता है, कीवी फल भी आ सकता है और पंक्षी भी आ सकता है, ठीक है। चलो जल्दी से देखिए आप लोग क्या कह रहे हैं, मैं एक बार पढ़ लूं, एक बार सभी लोग शेयर करो भैया, सभी लोग शेयर करो, कहते कहते मुंह भी दुखा दिया आप लोगों ने यार बहुत। प्रीति ज, ज, प्रीति जाटव वेरी गुड, मनीषा शर्मा, उज्जवल, ओम सिंघम, सिंघम भैया शेयर करो जल्दी से, विमला सोनू शेयर करो जल्दी जल्दी, तोमर भाई शेयर करो। अगला क्वेश्चन लीजिए 96 नंबर का, 96 नंबर का क्वेश्चन देखिए, हिंदुत्व, ईसाइयत, इस्लाम, आगे धर्म, इसका क्या होगा जल्दी बोलो, बोलो। आपके सामने दे रखे हैं हिंदुत्व, ईसाइयत, इस्लाम, धर्म, आगे कान, नाक, नजर, दृष्टि। यानी आप ध्यान दीजिए थोड़ा सा, मैं क्या कह रहा हूं आप ध्यान दीजिएगा। देखो इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। नेहा मिश्रा मैंने नाम आपका ले लिया, एक बार शेयर कर दो सभी लोग, मजा आ जाएगा बिल्कुल, ठीक है। देखो यहां मेरी बात को समझना कि हिंदुत्व, ईसाइयत और इस्लाम ये सभी क्या होते हैं, धर्म होते हैं, बात ठीक है। कान, नाक, नजर ये सब दृष्टि है ना, धन, ऋण, गुणा ये सब भाग हैं, ठीक है। आगे शीतकाल, वसंत, ग्रीष्मकाल सब ऋतुएं हैं। आर्द्र, तप्त और टुंड्रा ये प्रदेश है ना, ना गलत है भैया। ऑप्शन नंबर तीन के साथ जाऊंगा मैं, तीन के साथ जाऊंगा, 96 का, 96 का ऑप्शन नंबर थ्री के साथ जाऊंगा। बोलो कौन कौन जाएगा मेरे साथ, मेरे साथ कौन कौन जाएगा? क्योंकि आपको पता है कि हिंदुत्व भी एक धर्म है, ईसाइयत भी एक धर्म है, क्रिश्चियन, इस्लाम भी एक धर्म है, लेकिन आगे आप चलेंगे, आगे आप चलेंगे भैया तो शीतकाल, वसंत, ग्रीष्मकाल ये सभी ऋतुएं हैं, ये सभी ऋतुएं हैं, ऋतुएं हैं, क्या है, ऋतुएं हैं। जल्दी अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए आ गया, आज की क्लास जिस भी स्टूडेंट ने दिल से करी है पूरी समझ करके, आप एग्जाम में जब जाएंगे तब याद आएगा आपको कि ये क्वेश्चन आया था सर ने पढ़ाया था, ये क्वेश्चन आया था सर ने पढ़ाया था। कभी समय मिले तो एक बार स्पीड बढ़ा करके और देख लेना इस क्वेश्चनों को, और अगर इतना भी समय ना मिले तो इसकी पीडीएफ आपको Competition Guru Teligram पे डलवा दूंगा। भैया जल्दी से आप लोग लिख लीजिए, Teligram का नाम, नाम लिख देता हूं मैं, Teligram का क्या है। मैंने reasoning के क्लास नोट्स डाल दिए हैं इस पे, reasoning के, reasoning के क्लास नोट्स डाल दिए हैं, क्लास नोट्स सारे के सारे क्लास नोट्स डाल दिए हैं। लगभग 350 प्लस पेज है उसमें। ये हैंडराइटिंग नोट्स हैं, खुद हमारे मेरे हाथ से बने हुए नोट्स हैं सारे के सारे, ठीक है। तो ये मैंने वहां पे डाल दिए हैं। आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे भैया इस तरीके से competition Guru, C O M P E T I T I O N G U R U, competition Guru आप लिख के सर्च करेंगे, आपको सीजी का लोगो मिलेगा इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से लोगो मिलेगा। आप उस पर जाकर के ज्वाइन कर लेना, आपको वहां सारी की सारी इंफॉर्मेशन, सारी की सारी पीडीएफ वगैरह जो भी आपको जरूरत होगी सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए एक सेकंड होल्ड करिएगा, घर से फोन आ रहा है, एक फोन उठा लेते हैं एक सेकंड। चलिए भाई, ठीक है, चलिए इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर क्या है बोलिए जल्दी से। आकर्षक, आकर्षक सुंदर होता है पुरुष, पुरुष का क्या होगा बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से। हैंडसम ब्यूटीफुल मैन, बोलो जल्दी से। यानी आपके सामने प्रश्न यह है कि जो हैंडसम होता है वो कौन होता है, मैन होता है, और ब्यूटीफुल कौन होता है, ब्यूटीफुल कौन होता है, वुमेन होती है। ऑप्शन नंबर तीन के साथ जाएंगे भैया। 97 का ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही है। एक बार कमेंट तो पढ़ लें, आपकी कमेंट तो गायब ही हो गई फोन के चक्कर में। चलो very good very good very good, बहुत बढ़िया। वुमेन बिल्कुल ठीक आंसर है, वुमेन ठीक आंसर है। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, Competition Guru Teligram है ये, Teligram सर्च कर लीजिएगा, इसको पीडीएफ अगर चाहिए आपको तो। Teligram क्या है, Teligram, ठीक है, Teligram. चलिए आगे अगला क्वेश्चन भैया आप लोगों के लिए सुंदर सा, सुशील सा, अच्छा सा, खूबसूरत सा। देखिए आगे है संतोषजनक उत्तम तो गर्म का क्या होगा, संतोषजनक उत्तम तो गर्म का क्या होगा, कौन बताएगा जल्दी बोलो। क्या हो गया सुरजीत, क्या हुआ बोलो। स्त्री है कुछ भी कर सकती है। अच्छा विक्की भाई, विक्की भाई राइट आंसर बताओ भैया।
बोलो जल्दी से राइट आंसर, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, देर ना करते हुए जल्दी आंसर बोलो, जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलिए, राइट आंसर बोलिए। कौन बताएगा इसका राइट आंसर? बोलो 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 जल्दी से राइट आंसर बोलो भैया, बोलो रे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, बोलो। तो इसका राइट आंसर है भैया, उत्तम का मतलब होता है संतोषजनक और उत्तर अवस्था है, ठीक है। कौन सी अवस्था है? उत्तर अवस्था है संतोषजनक की, ठीक है। उसी प्रकार ऊष्मा गर्म की उच्चतर अवस्था है, ठीक है। किसकी बोलो? ठीक है, ऊष्मा की, हीट। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। सॉरी, ऊष, इसकी ऊष्म की, थर्मल की, थर्मल की, ठीक है, ऊष्म नहीं, ऊष्म, ऊष्म की, ऊष्मा की नहीं, ऊष्म की, ठीक है, थर्मल की, थर्मल इसका राइट आंसर, ठीक है, थर्मल। चलिए अगला क्वेश्चन दें आपके लिए, अगला क्वेश्चन मैं देता हूं। चलिए सुंदर सा क्वेश्चन, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, आप दोनों क्वेश्चनों को ठीक करके जाइएगा, ठीक है। और REASONING अगर आप यहां से पढ़ लेते हैं तो आपकी 100% REASONING क्लियर होगी, आपको कहीं दूसरी जगह जाने की कोई आवश्यकता नहीं है REASONING के लिए, ठीक है। और भी चीजें हमारी आती रहेंगी टाइम टू टाइम, जैसे मैथ्स लेकर के आ रहे हैं बहुत जल्दी, और, और भी चीजें लेकर के आ रहे हैं, तो आपको कुछ भी कहीं जाने की जरूरत नहीं है। चलो बोलिए जल्दी से। प्रियंका आपने Teligram पे फॉलो किया है तो उसमें डाल दिया है मैंने, पीडीएफ डाल दी है, क्लास नोट्स डाल दिए हैं। कह रहा है आपसे मिस्त्री स्पेन, स्पैनर से संबंधित है। स्पैनर, स्पैनर जानते हो क्या होता है? बढ़ई किससे संबंधित होगा? स्पैनर होता है, आप लोगों ने देखा, जानते होगे यार क्या बोलते हैं उसको, जैसे चाबी होती है, पाना होता है, पाना, उसको स्पैनर बोलते हैं। इस तरीके से जो बना होता है, इस तरीके से, इस तरीके से होता है ना बना हुआ। बड़े बड़े बोल्ट वगैरह होते हैं ना, नट वगैरह जो होते हैं उनको खोलने का काम करता है ये। कहाँ लिख दिया मैंने, बना ही नहीं, यहां बनाओ ना, यहाँ इस तरीके से बना होता है, इस तरीके से बना होता है ये। यहाँ पे इसमें जो है इस गोल भी होता है और खुला हुआ भी होता है इस तरीके से, इसको बोलते हैं स्पैनर, ठीक है। और तो बड़े के पास क्या होता है? आरी होती है, शॉ होती है। इसका राइट आंसर क्या है? आरी। ऑप्शन नंबर भैया चार इसका राइट आंसर है। और भैया जिसको नहीं मालूम है, कल हमारी Master Class आएगी, Master Class आएगी करंट अफेयर की। किसकी क्लास आएगी? करंट अफेयर्स की Master Class, करंट अफेयर्स की, अफेयर्स की, ठीक है। कितने बजे? ना, एक, एक बजे तो ज्यादा लेट हो जाएगा मामला, बारह बजे, बारह बजे करंट अफेयर की क्लास आएगी भैया। और उसके बाद एक हमारी Master Class होगी जीके की, जिसमें एमसीक्यूज होंगे, एमसीक्यूज होंगे, जो आपकी लगभग दो घंटे की रहेगी। ये आपकी होगी बारह से एक, तो ये होगी एक से दो, ये हो जाएगा। इसको रखेंगे हम तीन बजे से, तीन बजे से लेकर के ये पांच बजे तक जितनी भी होगी आपकी, तीन से चार, चार से पांच, जो भी है, इन दोनों क्लासेस को अटेंड करना। ये तो आपकी करंट अफेयर होगी वीकली, जो आपकी लगभग पैंतालीस पचास मिनट में कंप्लीट हो जाएगी। फिर आपकी Master Class होगी, एक Master Class होगी एमसीक्यूज की, ये आपकी तीन बजे होगी। तो ये दोनों क्लासेस को मत लेना भूलना आप, बिल्कुल लेनी है आप लोगों को, ज्यादा ज्यादा संख्या में जुड़ना ही है। और डेली हमारी क्लास साढ़े पांच बजे reasoning की होती है, सोमवार से शनिवार तक, Monday Monday to Saturday, Monday to Saturday five thirty, five thirty reasoning daily आना है भैया, काम छोड़ दो सारे, यहां आ जाओ टाइम से, क्योंकि यहां मिलेगा आपको बहुत कुछ। इसका राइट आंसर क्या है? आरी। अगला क्वेश्चन लीजिए भैया, लास्ट। कह रहा है अनाज गोदाम गोदाम में रखा जाता है, तो जल कहां रखा जाएगा? जल बोलो जल्दी से, जल, जल कहां रखा जाएगा? जल बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलिए सब। अपना आ, क्लास लेना, जो भी आएगा थम्स अप भेजो। बिल्कुल बिल्कुल, जो भी कल क्लास अटेंड करेंगे वो एक बार लाइक करके जाओ, मुझे पता तो लगे कितने लोग आएंगे। जो भी कल क्लास लेकर के लेने आएंगे यहाँ पे, एक क्लास होगी बारह बजे, एक क्लास होगी आपकी तीन बजे, दोनों क्लास जरूर लेनी है। बहुत बहुत खतरनाक क्लास है, बहुत एक से एक रात भर रिसर्च करूंगा इन क्वेश्चंस पे, तब आपके सामने कल लेकर के आऊंगा। तो आप शेयर करना ना भूलना जल्दी, सभी लोग एक बार जल्दी से शेयर करो और इसका आंसर दो। अनाज गोदाम में होता है भैया, जल कहाँ होता है? ज, अनाज का जो स्टोर रूम होता है उसको गोदाम कहते हैं। जल का स्टोर रूम क्या होता है? बांध होता है, डैम होता है। डैम टूट जाएगा तो मामला खराब हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? दूसरा वाला बिल्कुल राइट आंसर है। बोलो बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। इसी को देखते हुए हम क्लास को आज जो है समाप्त करते हैं और आप लोगों से सभी से विदा लेना चाहते हैं। जुग जुग जियो, जल्दी से आप लोगों की जो है नौकरी लगे भाई। शेयर करो क्लास को और ज्यादा ज्यादा संख्या में हमेशा जुड़ते रहा करो। और बहुत बहुत आशीर्वाद आप सभी लोगों को, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी यहां आकर के जुड़े हैं, सभी का दिल से शुक्रिया। सभी को मैं जय हिंद करता हूं, वंदे मातरम करता हूं। और कल मुलाकात करेंगे आप लोगों से बारह बजे, फिर तीन बजे। आना मत भूलिएगा अपने यूट्यूब चैनल Competition Guru.